हमारी सatब्राद के एक बहुत बड़े निभाद में थोड़े पर्ले एक सरविक्षण किया है इंडियास स्क्थिस्टिफिकल इपार्थ यो इस संस्था की टरफ से थे भारत सरकार की संस्था है इनोंने क्सरविक्षण किया और वो सर्वेक्षन में उनने जानकरी दी है कि 110 करोड लोगों की भारत में मात्र 33 करोड लोग ऐसे हैं जो चिपिट्सा की सुविधा ले सकते हैं मात्र 33 करोड इसको दूसरे सर्विक शब्दों में मैं कहूं तो भारत में सिर्फ 33 करोड नागरिक ऐसे हैं जो चित्सा करा सकते हैं। वो चाहे हेलोपर्थी कि हो, होमयोपर्थी कि हो, आयोफे Jean Magles., बायोट्यमिक हो, न empresa योग और परहायाओं कि हो या भैर्मयक्रेभी कि हो जिनको वेकल पेशलिक्सा पद्दकि म्यूंए जाना है। मारत में 33 करोर लोग भारत में ऐसे हैं जिनके पास इतने पैसे हैं कि वो अपनी उच्छा के बागतर से चिकित्सा ले सकते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि 70 करोर नागरिक ऐसे हैं इस देशन जिनके पास चिकित्सा की सुविधा उपलत नहीं। वो जो 77 करोर नागरिक हैं वो या तो किसी ओज़ा के पास जाते हैं या तो कोई दुनिया के पास जाते हैं या तो कोई पीर फकिर के पास जाते हैं या किसी महात्मा सादु संथ के पास जाते हैं और जो भी उनकों मिलता है उसी को सहर्ष चिकित्सा मानकर्व सुविधार करत इसमें दुश्परिणाम भी होते हैं कुछ कभी-कभी अच्छे परिणाम भी आ जाते हैं दुश्परिणाम ये होते हैं कि कई बार हजारों नहीं लाखों की संख्रा में नौते हो जाते हैं कुछ कभी-कभी अच्छे परिणाम भी भी जाते हैं पहुंचा हूँ अपनी इंफटीर है सादू महात्मा है जिसको ग्यान है तो वो कभी उनको ठीट भी कर देते हैं लेकिन सफटर करोर नागरिकों का जो जीवन है वो सरकार की जानकारी की अपसाथ बिना चिकित्सा के चलता है मात्र 33 करोर नागरिक ही है जो चिकित्सा ले पाते हैं यह जो 33 करोर नागरिक है इनके बारे में एक सर्वेक्शन किया है सरकार में इन 33 करोर नागरिकों मैंसे 5 करोर नागरिक ऐसे हैं जिनको बहुत बुरी हिमारी डायविकीज है और इस डायविकीज के कारण उनकी जिन्द किसी को मारेगा तो चुप्चा भी विचारा चला जाएगा बता भी ने सकता है। मेरे साथ अब एक जुर्वेटा हुई, मैं रेल से डिली से जम्मू जा रहा था, मेरे एक दोस्त मेरे ही साथ के सम्यान में काम करता हुआ, वो भी मेरे साथ जा रहा था, मेरी तो बर्थ थी, प्रेम में वो नीचे थी, उसकी उपर थी, रात को बिली स्टेशन पर हम सब सो गए, वो उपर पे सो गया, वो नीचे सो गया, सबेले जब प्रेम जम्मू पहुंची, तो मैंने उसको ज़ंडोर के जलाया, तो जला नहीं, और मैंने जब थोड़ा हिला था, तो पूरा शरील उसका लीचे गिर गया, तब मुझे पकाचना कि वो मर गया, रात में ही उसकी लक्तिव हो गया, जम्मू मेडिकल कॉलेज में हम उसे ले गए, तो डॉक्टरों ने कहा कि रात को गारी से त्री मजे के बीच में इसको डायगीज के किसी प्रिशन को कितना भी सीवियर हर पर टेखाए, वो बोल भी नहीं सकता, बता भी नहीं सकता, क्योंकि उसका सेंसेशन खतम हो जाता है, डायगीज ऐसी बीमारी है, ये पाँच करोड भारत मासियों को हो गए है, दीरे दीरे संख्या लगाता बढ़ती ही इसी तरह से भारत में लगब साड़ की से चार को रोग ऐसे हैं, जिनको जॉइंन स्पे नहीं रहता है हमेशी है, गुते में दर्ध है, कमर में दर्ध है, तन्दे में दर्ध है, आप उसको अर्थराइडिस कहिए, या संभी बाद कहिए, सारे तिन से चार कोई लोगों को बारत सरकार बोलती है कि लगवग भारत में 4,25 लाइशे हैं जिनको पेखी अनिक अनिक बीमारिया हैं जैसे कबजियत हैं, कॉस्टिवेशन हैं, जैसे गूड़ व्यार हैं, बवासीर हैं, भगंदर हैं, हैमरोइट से, पाइल से, ऐसे गूड़ हैं फिर सरकार बोलती है कि लगवग भारत में 3,25 परोड़ों हैं जो इक वो दमा हैं, अस्थमा हैं, और दमा अस्थमा के साथ टीवी जोड़ दी जाए, तो ये 10 करोड़ की संख्या हो जाती है तो मैंने देख लिया कि 33 करोड़ों के इलाज कराते हैं इस देश में, वो सब गंभीर बीमारियों से ग्रसे थे इनका खर्चा कितना है इलाज कराने का, ये सरकार के स्वास्त मुंत्राले को एक बार नहीं पूचा तो उन्होंने बताया कि भारत के नागरिक एक वर्ष में चिकित्सा पर कुल मिलाकर, सावे 4,00,000 रुपए खर्च करते हैं इसमें तीन खर्चे शामिल हैं, डॉक्टर को दी नहीं फीस, खरी दी नहीं दवाएं और अगर जनुरत पढ़ने पर हुआ ओपरेशन तो ओपरेशन का खर्च ओप्रेशन का खर्चा खरीदी में दमाएं और डॉक्टर को दीवरी फीस ये तीनों मिलाकर सारे चार लाग परोर रुपए पैखता है अब सारे चार लाग परोर रुपए की जो रगदम है वो छोटी मोटी नहीं है अगर आग इसको कैलकुलेटर में लिखो तो कैलकुलेटर फिल हो जाए कारण ये है कि कैलकुलेटर में बारह अंक आपे और ये साड़े चार लाग परोर लिखनें देचार लिखनेंगे पैटारीश लिखना फिर उसके आगzar carried पारे शुन में लगाना 002 इतनी बड़ी रकम चिकिकसा पर खर्च हो जाती है इस तेश के इस रकम के दो हिस्से हैं एक तो हो जो सरकार खर्च करती है लोग के उपर दूसरा हो जो लोग खुद खर्च करते हैं अपने उपर आड जानते हैं कि भार्त में दो तरह से चलती हैं, एक इंड्र की Сरकार, एक राजी की सरकार दोनों चिकित्सापटो जो किर्ट करते हैं और रोस अपने ऊपर जो चिकित्सा करुछ करते हैं यह कुल दिलाकर साल का 40.000 का करोन करता है कि स्वास्का मंध्राजा को आगे पूछा जाये को यह सारी 4 चार्खा का खर्च होने कि बार 210 और क्या चार्शी है सब ठीक हो जाए दे के कोई बारेंटी नहीं क्योंकि यह सानों साल से इसी तरह से चल रहा है खर्चा कम नहीं हो रहा है बढ़ता जह रहा है ये एक गब्री बाद है, हम चिकित्सा पर खर्च बढ़ाते जाएं, हॉस्पितलों की संख्या बढ़ रही है, और अप्रों की संख्या बढ़ रही है, दवाओं की संख्या भी बढ़ रही है, लेकिन सुख नहीं बढ़ रहा है, सुख की जो परिभाशा है भाय की वो ये कि जो संपूर निरोगी है वो सुखी है जिसका जीवन निरामय है वो सुखी है तो संपूर निरोगी लोगों की संख्या इस देश में लगाता घट रही है सुख बढ़ नहीं रहा है बीमारिया जरूर बढ़ रही कई बार ऐसे ऐसे नाम सुनाई गेते हैं बीमारियों के तो दिमाद चक्कर खा जा चिकन गुनिया अभी थोड़े दिन कहले रोग आ गया करोरा लोग परिशान हो गया करोरा दौक्टर भी परिशान हो गया शोकि उनको भी ये रोग से त्रसित हो ली पर बाद गुंत में अभी भी दुख रही है कंडे में аौप में ये समस्या趣 हमारे देश में है और यह समस्या भारत में है ऐसा नहीं है दुनिया के सभी देशों में आपको ऐसा लगता है कि अमेर का और यूडों ने भावट अच्छे रणम सुखी हैं वहां भी नहीं आ है कि वहां की दवा कंपनियां और डॉक्टर बोलते हैं कि इनका स्वास्त का इलाज कर पाना असंबल जैसा देखने लगा यूरोप में भी बुरी हाल है यूरोप और अमेरिका की सरकारें बोलती हैं कि उनका सबसे ज़्यादा टैक्स दवा बेशने वादी कंपनियों से या यूरोप और अमेरिका इसका मने सबसे ज़्यादा वहां कुछ बिखता है तो दवाएं ही बिखती हैं और दवाएं अगर सबसे ज़्यादा बिख रही हैं तो विमार लोग सबसे ज़्यादा है सबसे ज़्यादा जिसके पास पैसा है वो देश का नाम है सुर्जग लेंग दूसरे नंबर पर देश है देरिमार्ग तीसरे नंबर पर है स्वीड़न इन तीनों ही देशों में मनो रोगियों की संख्या दुनिया में सबसे ज़्यादा मनो रोगियों मानसिक रोगों के जो म कभी आप नौर्वे सुधिन जैसे देशों में प्रवास करें तो आपको लगेगा बाहर से देखकर कि सब स्वर्व तो दुनिया का यहीं पर इतनी अच्छी सड़के हैं वहाँ पर कि कहीं किलो मीटर पर किलो मीटर आप चले जाए सेपरों सेपरों किलो मीटर चले जाए सड हुँ बनाना हुए कि खंदा लेगे कि बजावुति जाए ह्мовOFF के मुझे हो दो जाए सब आंदेश की सब्स्कों के लिए किक ऑडिवट मारें पर नौरबर महार具 को पूओ घियाँ तुमारी सीय्क एettedगन है सपाथ आगएं है गाडियां नहीं सब कराद कोई तेक्ति आई जिसके पास दो से कम गाडिया हों कम से कम तो दो है अधी सद्हूं दस्दस गाडिया हैं एक सब्षाइक पड़िवार है तो गाडियों मेही चलना है, सवके एक्दम क्ले हैं, फिर तुम्हें कमरदर्द कैसे होता है, हम हिंदुस्तानी सोच सकते हैं, कि यहां सड़क नहीं होती है, खड़े में से सड़क जाते हैं, खड़े खड़े होते हैं, तो बार बार गारी उपर नीचे, उपर नीचे, तो हमें कमरदर्द हो, तो समझ में आता है, तुमको यह कमर तो कहते हैं कि सहाब सुविधाय गणरे से स्वास्त मिल जाए ये जरूरी नहीं होता है। सुविधाय बहुत हो सकती हैं लेकिन आप सुखी हैं ये बेखी नहीं है। दुनिया में सबसे जादा टेलीफोन, प्रति व्यक्ति फिन्लेंड में हैं। छोटा सा देश है फिन्लेंड लेकिन सबसे जादा मस्तिष्ट के कहनी सर उसी देश है। पर कहते हैं। तो ये मैं बातें आपको सिर्ज ध्यान में लाने लिए कह रहा हूं। कि स्वास्तिता सुरिधाओं से कोई संबंद नहीं है। हो सकता है आपके भर में बहुत सुरिधाएं हो। लेकिन रात को नीद ही नहीं आती हो। गंटों गंटों नहीं आती हो। चार-चार गोईयां खाने के बात भी नहीं आती हो। ऐसे बहुत लिएंगों को मैंने देखाए। हजारों करों की संबत्य के मालिक हैं। लेकिन दो घंटे की नीद के लिए तरसते हैं। कि उनको नीद आ जाए। कभी मैं उनके घर में जाता हूँ तो यहीं बात की बात तो कि नीद आ जाहे। तो मैं उनके कहता हूँ, इसअ कोई फर्मूला नहीं जाता। ऐसी इस्तिती हमारे देश में हैं और दुनिया के सभी देश्वा में हैं। इस इस्तिती को ठीख होना चाहिए। इस द्रश्टी से मैं बहुत दिन से सोचता है तब कैसे चीख हो ज़िए अपने देश में और दूसरे देशों में को मैंने देखा, सुना, पढ़ा उस पर से मैंने सोचना शुरू किया कि इसको ठीख कैसे किया ज़िए अपने ही भारत देश में 30 करोर जो चिकितसा ले सकते है वो कम धीर बीमार है और 77 करोर जो नहीं ले सकते हैं उनकी तो बाकी क्या है इन लोगों को कैसे चीख कर सकते हैं तो एक बाद मैंने सोचना शुरू किया शायद होस्टिकल की संखा बढ़े डॉक्टर जादा हो जाए तो ये चीख हो जाएएगे लेकिन मैंने एक दिर हिसाब जोड़ा कि भारत में 20 लाख डॉक्टर हैं जो रजिस्टर्ड है 10 लाख डॉक्टर हैं जो अन्रजिस्टर्ड है 30 लाख डॉक्टर इस देश में काम कर रहे है फिर भी भारीजों की संक्या बढ़ गई है कोई कारणी ने ने कि ये एक करोड हो जाए तो बरीज कम हो जाए हमारे देश में 1947 में जब आजादी आई थी तो 70 करोड रुपए साल की दवाएं इस देश में बंती थी आज इस देश में सब्तर हजार करोड रुपए साल की दवाएं बंती है फिर भी सुख नहीं मिल रहा है बीमारियां कम नहीं हो रहे तो बीमारियों को कम करना है और सुखी होना है तो शायद इसका कोई अलग रास्ता है ये सोचकर मैंने पढ़ना, लिखना, अभ्यास करना शुरू किया तो समझने आया कि बीमारियों का जो संब्द है वो सीधा सीधा जीवन शैनी से है खान पान से है, आचरम विवार से है सीधा सीधा संब्द दुनिया में सभी बड़े डॉक्टर सब इस बात को सुईकार करते है कि 90 प्रतिशक बीमारिया साइको सोमेटिक होते और साइको सोमेटिक बीमारिया अगर 90 प्रतिशक है तो साइको सोमेटिक होना तो सीधे सीधे अपना विवार, अपना आचरण, अपना खानपान, अपना रहन सहन इससे जुड़ा हुआ है अपनी प्रकरती से, अपने पर्यावरण से, अपने बातावरण से जुड़ा हुआ है तो मैंने इस ग्रश्ची से देखना शुरू किया कि हमारे भारत में रहने वाले लोगों के बारे में मैं ये सोचू कि इतनी बीमारिया क्यों हो रही है तो पता चला कि हमारी जो प्रकर्ती है हमारा जो बातावर्ण है हमारा जो परियावर्ण है उसके विपरी हमारा जीवन शेही हो गई है हमारी तो प्रकर्दी परियावर्ण बातावर्ण है उसके ठीप उल्टी हमारी जिलोई शेली हो गई आप दिलेगे जी हमारी प्रकर्दी हमारा परियावर्ण बातावर्ण कैसा है भारत दुनिया का एक अदभुद देश है मैं ये बाद 23 देशों को देखने के बाद कह रहा हूँ मैंने दुनिया में लगब 23 देशों का प्रवास किया उन सब को देखने के बाद में ये कह रहा हूँ कि भारत दुनिया में अद्वुत देश है और हम कईपा कहते हैं भारत महान देश है तो इसकी सच में कुछ महांता है जो दूसरे देशों में नहीं आप बोलेंगे उधारिण के लिए मैं एक उधारिण देता हूँ दुनिया में ये अकेला देश भारत है जहां पर सोले तरह के मौसम है अगर तक्रीकी शब्द में कहूँ तो 16 क्लाइनेटिल जोन्स हैं इस देश जो किसी दूसरे देश में है 16, 1 और 6, 1, 7, 1 ही देखे यूरोप में आप घुमने जाईए अमेरिका में जाईए, कनाडा में जाईए तो ज़्यादा से ज़्यादा दो क्लाइनेटिल जोन्स हैं वहां पर एक ठंड वाला और एक भयंकर ठंड वाल की अफ्रिका में चले जाएं तो अफ्रिका में भी दो इकलाइनेट जोन्स हैं एक गर्मी वाला और एक भयंकर गर्मी वाला जह करें हैं है लेमियिका में चले जैनी तो क्लाइमिये iç जोन्स हैं एक तो बारिश वाला और एक भय मंकर बारिश अगर ब्राजीय गये देश में चले जाएं तो आप हैरान हो जाएंग वेगpei आठ महीं निकलता ही । खुर्ची निकलता ही यह धुआ और ब्राजील के से देशों का इतना बुरा हार है कि कपड़ा सुखाना हो तो धोले के बाद 15 दिन 20 दिन लग जाते नाराम से जाते हैं तो लेतन अमेरिका में दो क्लाइमेट जोंस हैं घंड और भईकर खंड रखंड अफ्रिका में दो क्लायमेट जोंस हैंढनी और भईकर ग्र्म भारत में 16 कहीं एंड और शोलाम जाई है अगर आपको भारत में अफ्रीका देखना है इसी भारत में अफ्रीका देखना है तो राजिस्थान आज़ाईए देख लीजिए अफ्रीका में आप जानते हैं भयंकर रेडिस्थानी इलाखे आपको भारत में रेडिस्थान देखना है रेडिस्थानी घर में देखनी है जो जैसर ने राजाईए बीका ने राजाईए जोद्फुर के पास आजाईए आपको दिखाई देगाए इस भारत में आपको ब्राजील वाला क्लाइटिक जोंस देखना हो भहिंकर बारिश और मुसला धार बारिश तो चेरापुंजी आजाईए करनाटक में आजाईए मल्ला तो आपको ब्राजील दिखाईते जाए अगर इस देश में आपको ठंड और भहिंकर ठंड देखनी हो तो हिमाचल प्रुदेश आजाईए जमू का श्मीर आजाईए उत्तरांचल आजाईए आपको स्वीडल और बेंमार की नज़र आजाईए अगर ऑस्ट्रेलिया का दल एक isnyali का देखना हो तो भारत मैं है मैं मानना हूं ये भारत की सबसे बड़ी महांता है जो किसी देश में और ये क्लाइमेटी जो सबके सब एक साथ भारत में है इसका कारण क्या है मैंने बहुत ढूनने की कोशिश की तो पता चला कि दुनिया में भारत एक ऐसा अगुद देश है जहां सूर्य भगवान की सबसे बड़ी क्रपा है इस देश में साल में दो-चार दिनों को छोड़ कर ItiN ऐसा नहीं आता जो संदे ना हो S.N.N.B.A.Y. संदे मने सूरि का दिन संदे मने छुट्ती नहीं संदे मने सूरि का दिन बारत में साल में 365 बिलों में से पाट साथ दिनों को छोड़ दिया जाए तो एक भी दिन ऐसा नहीं है जो संड़े ना हो और यूरोप और अमेरिका में तीन सो पैसे दिनों में से पंद्रे पीस दिनों को छोड़ दिया जाए तो एक भी दिन ऐसा नहीं है जो संड़े हो वहाँ सूरी का प्रकाशी नहीं है, अमरीका यूरोप में तो आठ महीने सूरज का दर्शन नहीं होता, इतनी ठंट और गर्फ का इलाका है, सूरजी नहीं लिकल, सूरी दिखाई नहीं देता, और इन देशों में कभी गलती से सूरी लिकल आया, तो वो लोग पागल हो जाते और इतने पागल हो जाते हैं कि कपड़ उतार के फिर देते, एक तम नंग धड़न समुद्र के किनारे लोगना शुरू कर देते हैं को कि सूरी का प्रकाश चाहिए, उससे ही विटैमिन भी नहीं का, और अगर उनको अपने देश में ना मिले, तो वो पागलों की तरह से भ इसलिए शर्ड उतारते हैं, पन्त उतारते हैं, सब उतार की लेक ता Гरीव हैं कि उनको मिलकी नहीं यह धूप, वो धूप खाने के लिए जहाँ है, और भारत सरकार दुनिया में अकिली सरकार हैं जो धूप पर टैक्स नहीं लेए, सुरी प्रकाश पर यहाँ कोई टैक्स मुफर्त में हैं सबको है जितना चाहो उतना बेर हर दे ले रोज रोज दे लेगो हजार साल से अगले हजार साल का यह अद्बुद देश है तो वो यहां आए सूरज की धूप लेने के लिए आए यह हमें समझने की जरूरत है इस देश पर सूर भगवान की अद्बुद क्रपा है और जिस देश पर सूर की क्रपा हो जाए वहां सब की क्रपा आ जाती है जहां सूर की क्रपा हो गई वहां सब की क्रपा हो जाती है क्योंकि ब्रह्मांड को चलने वाला सूर ही है इस सूर्भ अध्य की शक्ति अगर कही है तो सूरुत अब आप जो सरल सरल तरीपे से इसको सम्झवांग अगर यहाँ सूर्ष है तो temperature जो variation है तापान में अंतर है और यह तापान का अंतर ही है जो बारिश लाता है यह तापान का ही अंतर है जो हवा चलाता है, तबन होती है, बारिश होती है, धूलबरी आंधियां होती है, सुखी हवा चले, जीली हवा चले, ये सब तापमान के अंतरसरी होता है, temperature variation, और temperature variation वही होगा, जहां सूर्य होगा, तो सूर्य भगवान है, तो इस देश में सब कुछ है, हम जमीर में कुछ सूर्य डाल दें, सूर्य भगवान की किरन पड़ते ही अंतरर निकलता है, पौधा बनता है, पेड़ बनता है, पेड़ बनता है, पेड़ बन के क्या-क्या हम देता है, दुनिया के जिन देशों में सूर्य नहीं है, अच्छे से अच्छा बीच खेट में डाल दो, कुछ न गन्ना होता है गन्ना, क्या लगे जी नहीं होता, केला होता है केला, नहीं होता, शुकरकल्दी होती है, नहीं होती है, आम होता है, आम नहीं होता, अनार होता है, नहीं होता, फिर कह लगा आप ये राजी कोई कितनी देर पूचेंगे, मैं एक ही वाकिय में कह देता हूं कि द कि तोला नानकी हों जितनी नीठी वस्तुमें है जिनमें प्रकरती की मिठास है वह पूरे यर्मनी में पहीं नेथी ग therapists कि तो थिर मैं पूछा से आप खाते तो हो आम भी खाते हो केदा भी खाते वह गन्यादो आता कहां से हो फिनलिक हो इने तो इसमे पिर वेले कुछ आथए अच्छा दूसरा प्रफ्ज pickle का उत्तर दे दो तालत पता हुए तालतु तो मीठा हुज है मैती होती है मैती वो तो मीठी नही erme मुली ओती है मूली होती हुज वो तो मीठी नहीं तो अन्हों का आझे यह वाक्ते मेश शुन वो कि जो भी पत्ते हरे हैं, वो एग भी नहीं होता है, पूरे जर्मनी में हरे पत्ते वाला कुछ भी नहीं होता, मीठा पर कुछ होता ही नहीं, हरे पत्ते वाला कुछ नहीं होता, तो मैंने का भाई भी होता है का है तुमारे का उनुनका दो चीज़ा होती है, एक तो होता है आ पोगे कोई इसके अलापा कुछ में है तो फिर उसने मुझे पूझा तुमारे भारत में क्या चा होता है तो मैं रिख पाओ गे मैं आपको बोईना शुरू करता तो कुछ चीजें बोलतें बोलतें लिखना शुरू किया पिर जिए अगर आप नहीं लिख सकते क्योंकि भारत में 14,000 वस्तुवें होती है ठेट में, जंगर में, 14,000 हर नीची वस्तुव इस देश ने करता होती है जो कोई धुम्यान कल्प ने करता और यह जर्मनी का हाल है यह यूरोप के सबी देशों का हाल है फ्रांस एक छोटा सा देश है जहां अंगूर हो जाता है और थोड़ी लीची हो जाती है बाकी और कुछ वहां भी नहीं होता अमेरिका में भी यह हाल है तीन चार चीजों के अलावा पांच भी कोई चीज उनके नहीं होती है क्यों? सूरी का प्रकाश नहीं है अब सूरी का प्रकाश नहीं है तो कुछ भी नहीं होगा घ्रकी में से और सूरी का प्रकाश उनको दो धाई महीं मिलता है उतने में जो होना है वो हो जाता है यहाँ पूरे सामी मिलता है तो यहाँ सब कुछ है क्योंकि सूरे है वहाँ कुछ भी नहीं है तो रात दिन क्या हिसाब दोड़ते रहते हैं कि शरीर में अगर कोई भी डिफिशेंसी आए अगर विटमेंट डी नहीं मिलेगा सूरज की गूप खाते तो कुछ न कुछ तो कमी आने वाली है उस कमी की पूर्ती करने के लिए तरह तरह के इंजेक्शन्स तरह तरह की गोलिय हमारे पास सूरी है सूरी का प्रकाश है उसके हिसाब से हमारा पूरा परियावरण है वातावरण है अब जहां सूरी है सूरी का प्रकाश है वैसा परियावरण वैसा वातावरण तो जीवन शेली भी हमारी उनसे अलग है जीवन शेली में हमारे अलग क्या होने का है हमारी जीवन शानी में सबसे मरी quisकी बात ये है कि बहुत द्यवस्थित हमें चलना है हर हिसाब से यी calculation के साथ क्योंकि सूरिय जो है पूरे calculation से चलता है सूरिय के perfect calculations है और सूरिय के Palm इसलिए दिन रात हैं, इसलिए सर्थी दर्वी हैं, इसलिए वर्साथ हैं, इसलिए अन्य अन्य सब चीज़े हैं. अगर ये perfect calculation सूरी के खतम हो जाएं, तो शायद ये देश भी खतम हो जाएं. और ये विशेष्टा इस देश में रही है, इसलिए भगवान को भी जनम लेना ह तो वो भारत को पसंद करते हैं. आपने वो सुना बहुत महात्माओं के हुँ से, कि मनुष्य जनम दुर्लव है, और भारत में तो और भी दुर्लव हैं. मनुष्य जीवन मिले तो ये दुर्लव हैं, और भारत में तो और भी दुर्लव हैं. ये बात ऐसी है, कि यहां का प इतना पर्फेक्ट है, तो हमारा जीवन भी बहुत पर्फेक्ट होगा. और उस पर्फेक्षण में और यूरोप के पर्फेक्षण में थोड़ा अंतर बढ़ाता हो. यहां पर बहुत सारी महताइं बहने हैं. आपके सुनकर ये ताज्यूग लगेगा कि यूरोप की कुल आबादी, पूरे यूरोप की कुल आबादी 27 करोड है इसमें 23 देश शामिल है, दो देशों को छोड़ कर सब देशों की आबादी 1-2 करोड के आसपास है ब्रिटिन और जर्मनी और सौरी फ्रांस, तीन को छोड़ देएं, जिनकी आबादी 5-6 करोड के बीचने है बाकी कोई 1 करोड, कोई 50 लाग, कोई 80 लाग, कोई 70 लाग, कोई 70 लाग, कोई 70 लाग, ऐसे 23 देश है इन 27 करोड देशों में कल्पना करें कि 12 करोड महिला या 13 करोड महिला और 13 करोड पुरुश, 13 करोड महिला के वूरुप में रहती हैं, किसी को भी दही से मंक्कन निकालना में आता और ये तो मैंने बड़ी बात बोल दी है, अब इससे आगे बोले जा रहा हूँ, किसी को दूद से दही बनाना में निकाल, आप सोख सकते हैं, 13 करोड माता हैं, यूरोप में, वहिले, जानती नहीं हैं, कि दूद से दही कैसे बनाएगा, उनको कभी पूछो, कि आप जानने की चीज नहीं, इसको कमपनियों को जानना चाहिए, क्योंकि कमपनियां ही दही बनाएगे देती हैं, और कमपनियों पे काम करते हैं, वही माता हैं, वही नहीं जानती हैं, तो दही जैसा ही पदार पोता, उसको योगर्ट कहते हैं, उसी को दही के नाम के खाते हैं, वो दही नहीं है, दही जैसा है। और योगर्ट खाखा तो विमार पड़ते हैं। क्योंकि उसमें दही जैसा कुछ भी नहीं है। मैं एक बार बेन मार गया था, और एक बार वालिंग गया था, तो वहां मेरी माताजी के हाथ के बनाए हुए खाकरे लेकर दे रहाता है। आप उसकोई गुजिरा की खाकरा सांस था। तो मैं जबी भी बिलेश जाता हूं तो मेरी माँ को कहता हूं खाकरा बना के देदा। क्योंकि ये एक ऐसा अद्गुद पधार्त है जो तीन महीं भी बिखता। और मैं संपो शाकाहरी हम तो वहां के होटलों में खा नहीं सकता। क्योंकि वहां शाकाहरी खाना मिलना बड़ा मुश्किल होता और मिलता भी है तो बहुत महिगा होता। परतीन गुदा महिगा खा नहीं सकते। तो मैं खाकरा लेके गया। खाकरा हम सब भी जानते ही यह क्या कैसे बनता है। तो मैंने एक हॉलेंड के प्रोफिसर को खिला दिया कि देखो ये कुछ है खाओ। तो उसमें पूछा ये क्या है तो मैंने खाकरा। तो मैंने खाकरा। तो उसका प्रोमिνसेशन को नहीं कर पाया। तो उसमें खाना शुल किया तो उसमें पूछा, सबसे पहना क्र energies, कि भारत में खाकरा बनाने की कितनी फैक्टरिया है। तो मैंने गाँ भ्या इसकी फैक्टरी नहीं होती है। तो उसने का यह कैसे हो सकता ? गहते हैं? मा नहीं हो कि घरघर में यह बनता है इतना गौल होग हाथ से बनता है मशीन हो भी, तो मशीन का नाम बता, मैं वो इंपोर्ट करके लाओंगा भारत से, और अपने घर में लगाओंगा, मैंने का भाईया, ये हाथ से ही बनता है, तो जितने दिन पहले उसको खिलाया, वो मानी नहीं पाया, तो एक दिन वो भारत आगया देखने के लिए, तो उसक ये कुछ विश्वश बात है, हमको दही बनाना आता है, दूद से दही बनाना, यूरोप में 12 करोड मातां उनको नहीं आता, अमेरिका में 15 करोड मातां उनको ये नहीं आता, लेकिन अमेरिका में किसी को नहीं आता, दूद से दही कैसे बनाना जा, ये ही उसको नहीं मालू तो दूद से सीवे क्रीम निकालते हैं और उसी से बटर वाइल बनाके वो इस्तेमाल करते हैं हम दूद का दही बनाते हैं, दही का मठा बनाते हैं, मठा में से मक्खन निकालते हैं, मक्खन को गरम करते हैं, पर घी बनाते हैं जिसकी मिनीमम लाइफ सौ साल तब को सकी है बटर वाइन तो एक साल भी ले दिखता तो यह उधारण में सिर्फ इसलिए दिया कि हमको कुछ आता है उनको नहीं आता क्यों? शायर उनको वो सब आए उसकी गुंजाईश नहीं है क्योंकि जिन भी वही होता है जहां आधार तो हो जिन विना आधार के कहा ठिकेगा? हमारे पास कुछ बूर आधार है इसलिए इतना जिन हमारे पास है उनका मूर आधार ही नहीं है जिन कहां से आए? और आये तो ठिके कहा? दुनिया में सबसे जल्दी खराब होने वाली अगर कोई एक बस्तू है ना सबसे जल्दी तो वो है आम आम मैंगो दुनिया के सब होर्टी कल्चरिस्त ये मानते हैं कि सबसे जल्दी कुछ खराब होता है दुनिया में तो वो आम है दूसरे नंबर पर अंगूर है तीसरे नंबर पर फिर ऐसे ऐसे कई चीज़ा है तो जो आम सबसे जल्दी खराब होता है उस आम को हिंदुस्तान की माता है इस तरीके से जवस्तित करती है कि 20-20 साल 25-25 साल का यह आम का अचार खाया इसी देश में खाया किसी यूरोप की माता आप ऊच को देख लो बागल हो जाएगी कि ये संबं है ये इस देश को संबंग है मैं एक बर अंग्र परवास के गर्या सिर्फ अंग्र परथे एक महीं में मैंने भूमा 500 तरह यह के आम के अचार मैंने देखे और चखे पूरे भारत में आंदर प्रदेश यह से 30 राज्ये हैं, बताने कि इतने हजार तरेके आँखे अचा है? यह knowledge है, और इसी को functional knowledge कहते हैं, एक होती है knowledge और एक होती है functional knowledge, knowledge का माँने सिर्फ यान, functional knowledge माने व्यवारि ज्यान, व्यवारि ज्यान उत्वादन देता है, ज्यान मन को कि हमारे इस हिंदुस्तान में घर घर में तो विवहारी ज्यान है अधुद है मैं इसी देश का यह कुधारण और दूं यूरोप में और अमेलिका में कभी भी आप जाहिए तो उनके पास ले देके एक ही धान में हैं खाने को उसका नामें यह हूँ मक्का होती है लेकिन सिर्फ सोवियत संग और उसके आसपास के राज्यों यूरोप का कुछ हिस्सा सोवियत संग में है बागी बाहर है तो मक्का कुछ ही राज्यों में है सब जगे में गेहू लगबग सब जगे है तो गेहू होता है और गेहू से उनको खाने के लिए जो ची हिए जिसका नाम है दबल भूटी कि पाव-ोती वह एक ही चीज बनाना जानते और और वही घर में बनाना जानते मैं इसके और हैं चक्तर क्या चलता रहता तुरे और यूरोक में आप किसी दिन अमेरिका यूरोक चले जाए पिसी बड़ी सवक法 के खड़े कि अगर आप उनका परवाजा फोल के देखें तो या तो उसमें बहुत इसके अलामती से कोई चीज़ नहीं फिर गांगाओं में उसको उसके दी मतरी हैं चालता है और अमरीका और यूरोप की सार्वाण 약 10 fakdr में उसको दुकान पर बाथ Tout बर जाना ना फिर चाँकशन थे जक्तकर और अमरीका औरव योरोप की संवप यज़ू का दिकरote चलती हैं वो इसी काम चुने चलती है एक टीप पर से लंबे लंबे रहें लंबे लंबे ट्रक गेहु भाण है या तो डबल रोफी पावरोवी अब उनको पूछो कि भाई यह डबल रोफी पावरोवी जो गेहु से बना के खाते हो कुछ और क्यों नहीं खाते है तो उनका इसका कुछ और भी बन सकता? तो उनको पता ही निए, कि यहू से और क्या क्या बन सकता है. एक इन मैंने मेरी माँ को कहा, कि आप क्या क्या बना सकती हो, यहू से उपर मुझे लिस्ट करा दो. तो मेरी माताजी ने 33 चीज़ों की लिस्ट बनाती, कि यहों से यह 33 सी proba ज़र आपिए ऐंडेन आपी कित्ने परार बन सकती है एक तो बहुत लरं वाली रोती सकती है conceive अंडीम्वाली कि नापर करण वाल मनकिशा ईए ब्तिक है ऐसे 33 मों इक की नाविक्रा थी आपेश कुछ गेहुट ये दलिये से लेकर और आखरी कोई चीज जो हो सकता है तीन सो, एक ही यह हो उसे ये उरोप में जाके, मैं किसी को भी बोलता हूँ जाते हैं राजी बाइड गप मायटे एक्सेसरेशन करते हैं मैं ल्याख्यान देने कई बार विद्रेशों में भी जाता हूँ और उन्हों को ये बताता हूँ तो उन्हों कहते हैं, इस इस आल एक्जेजरेशन, वो बुलते हैं, ये सब अधिशायोगती है, इक इस हाईली इंपॉसिबल, यहों से कुल दूसरी चीज बन सकती है, अधिशनल नौलेज बहुत है, विभारिक ज्यान बहुत है, और इस देश में तो विभारिक ज्यान है, वो माताओं बहनों को बहुत है, और ये ज्यान के लिए इस देश में कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, है क्या खाकरा बनाने की कोई यूनिवर्सिटी देखिए, कोलेग चलता? नहीं जो फंंक्शनल नॉळेज माताओं-वहनों के पास है 가邊 University Colleges का नहीं है वो माताओं-से माताओं-को माताओं-से माताओं-को P.D. 더 P.D. हजारों सान लाजों सानतिह चला रही अगर ये माताओं को हजारों लाजों सान दे गान चला है पहले या करोरों साल पहले जब से भारत है, भारत की उम्र के बारे में अलग अलग करेकी मानिताएं हैं, कुछ लोग बोलते हैं भारत 5,000 साल पुराना देश है, वो लोग गिनते हैं महा भारत से, कुछ लोग बोलते हैं भारत 17,000,000 साल पुराना देश है, वो गिनते हैं रा यह सबसे पहले प्रिफान कर से और फिर मैं हिसाथ जोड़ता हूं कि भारत तभी से है शायर जब से सूर्य है मुझे असा है तो अब हम यह माझ लेंगे करोड़ों साल गुराना देश है यह कोई एक तो साल का देश नहीं तो करोड़ों साल पहले का यह ज्यान चला आ रहा है राम के जमाने में भी यहू से बोटी बनने की या चावल से बहुत सारी चीज़े बनने की कहानिया मिलती है रामाइन में हैं, रामचरिकमानस में हैं, कालिदास के रगवणशम में हैं, कम्त रामाइन में हैं और राम का साल सारे सत्रे लाग साल से पहले का है समय उस समय भी चाल से क्या-क्या वेंजन बनते हैं, यहूं से क्या वेंजन बनते हैं अचार फितने तरह के हैं, चक्पिना फितने तरह के हैं, उसका ग्युटे इनकिक्षा, शाहिद राम के पहले भी होगा, शाहिद हमारे पहले थी ठांकर की समय से होगा, तो यह करोडो साल से पहले का functional knowledge है, चला आरहा है, किसीने शुरू किया होगा तो जहिश समाज में बहुत सारे साधू संतों से मैं मिलता रहता हूं तो वो कयते हैं हाँ हमारे कुट तीर थांकर है इहीं से यह जियान शुरू हुआ कुछ ऐसे तीर थांकर हुए जिनोंने खेटी करने का जियान देए और इसकी किताबें तो बहुत बाद में लिखी गई है। किसीने सुना आगे बोला, उसने सुना आगे बोला, उसने सुना आगे बोला, प्यूडी दर प्यूडी ये ऐसे चलता है। बाद में शायर इस ज्यान का क्लैसिफिकेशन हुआ। क्लैसिफिकेशन माने बरगी करम। कुछ एक ज्यान है, एक हिस्से का है, दूसरा ज्यान, दूसरे हिस्से का है, तो माली जे हमको चिकित्सा का कुछ ज्यान है, तो उसका वर्गी करण करके हमने कहा, कि ये चरक सहिता हो गई, ये शुशुर्ट सहिता हो गई, ये बाग वर्टकी सहिता हो गई, ये अश्टान भ वर्वी करां होता गया, वर्वी करां होते समय, कोई विश्शर के लोग निकले, जिनकी अथॉरिटी की इस ग्यान पर, तो उनके नाम से हमने इसको याद रखना शुरू कर दिया, जैसे चरक रिशी, बहुत बड़ी अथॉरिटी थे, मेडिसिन के बारे में, होचकता चरक र बहुत बड़ी अथॉरिटी के बागवट थे, तो उनके नाम से याद रखने के लिए, नाम जो है, एक बहाना है, नाम अंतिम नहीं है इसको अंतिम से मतलब उन्होंने ही सारा ग्यान दिया है, ये नहीं कहा जा सकता, उनके पहले से किसी और में भी दिया होगा, उन तक आ आया है, उन्होंने कुछ जोड़कर उसको आगे बढ़े, तो ये है भारत के बहुत, अब मैं आता हूँ आज के विशे के, कि अगर ये विवारे ज्यान हजारों लाखों करूरों साल से इस देश में है, तीर्थांकरों का बिया हुआ, रिशिमुनियों का बिया हुआ, हजार साल उतना बुरा समया एा इस देश में कि हम अप्वी जयान से परंषित हो गए, हजार साल वो समय क्या था, दस्वे शताप्ती से लेका और पिश्म्ण शताप्ती का, विदेशियों के ह्मले हमारे उपर बहुत हो गए, हजार से जाड़ा विदेशी हमले इस देश प बत्ति इसमें चला गया और हमारे शास्तर भी इसमें आपना क्या था तो विडेश्मय्ने आकर हम को जो कुछ सिखाना शुरू कर दिया हमने उसी को ग्यान मान कर अ распने जीवन में धारण करना शुरू कर दिया आज इसमें हमारे जो पीड़ी है आप और में हम सब एक ऐसी अंध्री सुरंग में खड़े हुए हैं जहां पर हमें अपने ज्यान के बारे में जानकारी नहीं है या बहुत की कम है विलेश्णों में हमें कुछ सिखा दिया और बता दिया तो उसी को लेके हम डोल पीख रहें कि हम बहुत ज्यानी हो गए अब दुर्भा की हमारा ये है कि जो बिलेश्णों का ग्यान हमने ले लिया वो ग्यान आया है एक अलग तरह के बातावरण और पर्यावरण से वो बातावरण पर्यावरण कैसा है वहां सूर्य है यही सूर्य का प्रकाशी नहीं तो उनकी जीवन शरी और हमारे जीवन शरी में जमी आस्मान का लता है आपको वालूने दुनिया में कुछ ऐसे देशे हैं जहाँ छे महीने की रात होती है और छे महीने का दिन होता है अगर छे महीने की रात और छे महीने वाले दिन के देश में से कोई घ्यान आए और हमाई उपर वो लाग दिया जाए जहां हर 24 गंटे में रात और दिन बदलते हैं तो क्या कवारा होने वाला है इस देश का कल बने में देश जहाँ छे महिने का दिन और छे महिने की रात है उनका अपना ज्यान खास करेता हो जिनको नौर्डिक कंट्रीज के आसपास का एलिया माना जाता है और यहाँ हर 24 गंटे में धिम्राफ बदलते रहते हैं हमारा ज्यान दूसरे करेता है कोई एक देश है जहाँ पर रात बहुत लंगी होती है दिन बहुत छोटा होता है शाम के सारे 4 गजे ही रात हो जाती है ऐसे बहुत देश हो जाती है और यहाँ तो साम 6-7 गजे तक दिन वेखा है हमारा देश ऐसा है तो जिन देशों में राते लंबी होती है उनका कुछ खास तरह का जीवन शही होगा यहां रात एक लंबी नहीं है तो एक दूसरे तरह की जीवन शही होती यह उल्हारे बेकर मैं आपके दिमाग में सिर्फ बिखाना यह चाहता हूँ कि अलग-अलग देशों की अलग-अलग जीवन शही होती है अलग-अलग संस्कृतियों की अलग-अलग जीवन शही होती है अलग-अलग सब्विताओं की अलग-अलग जीवन शही होती है क्योंकि वहांगा परियावरान वहां की प्रकरती वहां के बातावर्ण के हिसाब से वो चलता है अब कोई देश दूसरे देश की जीवन शहली अपनाना शुरू करते है तो वो मूर्ख और महां मूर्ख कहलाता है अपने देश की जीवन शहली और परियावर्ण बातावर्ण को भूल कर दूसरे देशों की जीवन शेली परियावरा और बातावरा को हम अपनाएंगे तो मुर्खता में जाएंगे और इस मुर्खता का अंतिव चरम पहा होगा जब हम स्वास्त से धिरत अलग हो जाएंगे और बीमारी होना दूप जाएंगे हमारे भारत में ऐसा ही हुआ है पिछले धाईसो साल तो अंग्रेजों की गुलामी में रहे धाईसो साल से पहले रुसल्मानों की गुलामी में रहे इस गुलामी के दोड़ान जिनों ने साशन किया उनके ही ज्यान को हमने अपना ज्यान मान लिया कुछ मुसंबान आए जो राजा बनकर बैठ देश में उन्हों ने कुछ ग्यान लाया तो हमने मान लिया यही हमारा ग्यान फिर अंग्रेजों ने साशन किया, अंग्रेजों से पहले फ्रांसिस्यों ने किया, उन से पहले डच लोगों ने किया और इसे पहले पुर्त गालियों ने किया तो पुर्त गाली, डर्च, अंग्रेज, फ्रेंच जो कुछ ग्यान लाए हमने उनको भी मान लिया कि यही हमारा ग्यान हमारा अपना जो मूल ग्यानी था वो कहीं गया है उसको ना हमने पढ़ना समझना कोशिश किया जो बाहर से आया हुआ था उसको अपना बना लिया अब तक्लीफ की बात ऐसी हो गई कि भारत में अपना मूल ग्यान जानने वाले जो लोग है वो खतम नहीं हो गए है वो आज भी है लेकिन हमने उनको महर्त देना कर देख इस देश में आज भी साथो संथ महात्मा है जो भारत का मूल ग्यान जानते हैं वो आपको बोलेंगे आपको गएगा अरे यही तो आदा पर पर करने और को यह अम्रेट आ जाए और यहाँ एक लियाक्ष्यान देगे नेचरोगा जीपे तो आप तारिया प्रिफेंगे होई यही तो बड़ा ज्यान जान आदे वो नेचरोगा भी हमारी महाराची सबरे से शांत अगरोज सोनाते है तो हमको लगता नहीं है कि वो भी ज्यान विदेश का आखे बोलेगा उसी बात को बहुत अच्छा है योग प्राणयाम को हिंदुस्ता ने सिखाए कुछ खास बात नहीं कोई विदेशी आके कहने का ज़रे बहुत अच्छी बात है राम देशी मुझे कहते राजी भाई जबसे मेरी विदेशी यात्रा हुई है भीड बढ़ गई है मेरे आने बात है क्योंकि हमना विदेश होके आगया धपता लग गया मेरे उपर के कि मैं फॉरी बिटर्न हूँ तो मेरे ख्यान की कीमत बढ़ लेगा तो ये हमारी अपनी मुर्खता है और इस मुर्खता में हम दूद गई है इसलिए हम अपने जीवन से अलग हो गई है और इसलिए बीमारियों में दूद है ये मुझे ऐसा रखता है अगर हम फेसे अपनी ग्यान में वापस आ जाए तो शायद ये बीमारियां हमारे जीवन से चली जाए इस द्रश्टी से ज़ले कुछ करना शुरू किया और पिछले दस बारे वर्शों से भारत का क्या ग्यान रहा खान पान में, चिपिकसा में, आचार गवार में, जीवन में, संस्कुथी में, परंपराओं में और ढूम ढूम के इकठा करना शुरू किया और ना सिर्फ इकठा करना शुरू किया वनिके लोगों को बताना शुरू किया लोगों से मैंने का कि भाईया मैं तुम को ये बता रहा तुम इसको करो और रिजर्ट देखते हैं क्या है और आप सुने ले तो हैरान हो जाए इतने अच्छे रिजर्ट कि लोग सोच नहीं पाते कि राजी भाई थोड़ी सी जीवन शेवी हमने बदली और हमारी ये ये बीमारिया चीख होगे खान पान के तरीके बदल दिये हमारी ये बीमारिया चीख होगे आचान विवहार का तरीका बदल दिया हमारी ये बीमारिया चीख होगे तब मेरे समझ में आया कि बीमारियां ठीक करने का जो असली इलाज है वो दवाओं में नहीं है डॉक्टरों के पास नहीं है वो भारतिय ज्यान नहीं है और वो भारतिय ज्यान हम तक कहुचे तो शायद बहुत अच्छा है इस द्रश्टी से आज में आपको छोड़े वो ने मेरे नहीं है बारत में हजारों लाजसाल थो साल तरहे रिश्य मुदियों के बनाएन डुए पिछ्ट्रक में सालों से मैं थोड़ा अग्यान कर रहा हूं स्वधेशी ज्यान देने वादे शास्तरों पर उन में से एक है चिकित्सा का शास्तरा चिकित्सा का भारत में कोई शास्त्र नहीं है, यह आप ज्ञान रखें, जोभी शास्त्र है वो ईषी ऊपिवन ज का. आयुवेड है, तो चिकित्सा का शास्त्र नहीं है, वो ईषी ऊपिवेड का predis जास्त्र. कैसे जीवन जीए है वो आयोवेग सिखा जाए द्वाएं क्या खाएं है यह आयोवेग में सबसे बात में आता है कि आयोवेग में द्वाएं का इस्तान मात्र 12 प्रतिशक है अगर सो प्रतिशक पूरा हम मानें तो द्वाएं का हाल सिफ 12 प्रतिशक तक सहिए उसके आगे खानपान, रहन सहन, रीत वेवार, आचार विचार, इन सबसे बुड़ाइब तो मैंने भूमना शुरू किया कि कहां से मिले तो भूम भूम के बड़े बड़े सादु संतों से कुछ लिया, फिर पुराने शास्त्रों को पढ़ा परते परते कुछ कठा हुआ, वह आपको मैं कहने आया और जो कुछ भी मैं कहूँगा, अगर आपके पास कागज करें है तो इमोट कर ली जिए क्योंकि वो आयू में तो सबसे आगे होगा बन में सबसे आगे होगा दीर के जीन भी होगा निरो भी होगा सुखी होगा श्लावलन भी होगा किसी पर निर्बर भी होगा और इनके तो सूत्र है बागवर्टे रुशी के ये सूत्र मुझे ऐसा लगता है अब पढ़ने के बाद कि ये सभी बच्चों को पढ़ाई राने चाहिए बच्च करने से कम से कभी साथवी कख्षा से तो ये पढ़ाना शुरू कर देना चाहिए साथवी से अगर हम विद्यार्थियों को पढ़ाएं तो बारगी तक आते आते हैं लगवन ये दो हजार सुत्र सभी विद्यार्थियों को कंखस्त हो सकते हैं और वो विद्यार्थि अपना पूरा जीवन निरोगी, निरामय, सुखी बना सकते हैं और उनका हुआ तो परिवार का हो सकता है परिवार का हुआ तो देश्टा हो गए दमाओं में निर्भर रहने की कोई ज़रूदत नहीं बादमट रिशी जो सबसे महत्यों की बात कहते हैं वो अब मैं यहां से शुरू कहता वो यह कहते हैं कि मनुष्य जहां रहता है वहां की प्रकर्ति परियावरन और बातावरन का ध्यान उसे हमेशा रखना चेए जहां भी रहता है हम भारत के रहते हैं भारत में धमतली में रहते हैं दमकरी का पर्यावरन, बातावरन और प्रकरती हम निया आए तो दमकरी कैसा है दमकरी संसीटोष्ण का मतलब ना तो यहां बहुत ठंड होगी ना यहां बहुत जादा जादा जर्णी होगी बहुत जादा जर्बी माने अफरिका जैसे जर्म हो बहत जादा खंड माने अमरिका और कन्नाडा जहसी वरफ नहीं बहुत अर बारिश हुंना जाएंचे नहीं हो और कीछह और भरी जर्फ ऑस्टरियायब्नूजलम्टी जैसा करके सब तरह का मौसम, ये लगम भारत में 680 जिलों में है, जो इधमकरी का मौसम है, वो 680 जिलों में. तो 680 जिलों तब ये सबदा के अधि तरह से लागू होती है. तो बाधलर्ड inaire दिशि चैते हैं कि मनुष्य जहां है, वहां की प्रकर्ती परियावरण और गातावरण को ध्यान दिरखकर उसको अपनी जीवन के फैसले लेने चाहिए छोटे फैसले हो या बड़े क्या थाना क्या नहीं खाना कब खाना कब नहीं खाना कितना खाना कितना नहीं खाना यह सब छोटे छोटे फैसले से लेकर बड़े बड़े फैसले तक सब उसको प्रकरती परियावर्म बातावण को ध्यान में रखके अपनी जीवन को चलाएं तो क्या चलाई, कैसे चलाई उसके बारे में वागबट कहते हैं कि अगर समसी तोष छेत्र में कुछ लोग रहते हैं तो उनके लिए अलग सुत्रों नहीं लिखिए जादा बारिश वाले छेत्र में कोई रहता है तो उसके लिए अलग सुत्र है बहुत ठंड वाले छेटर में कोई रहता तो उसके लिए अलग सुटर हैं मानि भारत ना उत्तरांचन में रहने वाले आदमीं को वो सुटर लागों नहीं पढ़का जो आपको पढ़ेगा जम्मु कश्मीर में तो रहेगा उसको बो लागों नहीं पढ़ेगा तो आपको पढ़ेगा जम्मु कश्मीर उत्तरांचन जम्मु कश्मीर उत्तरांचन के आसपास के एरियां में रहने वालों के लिए अलग है आप तो रहने का है जहां पर आपके लिए अलग है बहुत सरवे हैं, आप चाहें तो याद करनें, नहीं तो कॉपी बेंट लेकिन और रोज इसको पढ़ते रहें, जैसे कभी आप रामचरवित मानस पढ़ते हों, भगवत गीता पढ़ते हों, शास्त्र पढ़ते हों, उस्तक्र पढ़ते हों, ऐसे ये छोड़े-छोटे सूत् उनमें से पहला सूत्र, पहला सूत्र बादमचर उशी कहते हैं कि जो व्यक्ती समसीतोष्ण जलवाईं में रहते हैं, उनको सबसे ज़्यादा ध्यान अपनी जीवत शेली में ये रखना चाहिए, कि हर काम उनको नियम से करना पड़ेगा, बिना नियम कुछ नहीं चलेगा वो ये कहते हैं कि जो ठंड वाले हैं, वो कुछ नियमों की छूप छाट ले सकते हैं, जो बहुत बारिश वाले अलाके में रहते हैं, उनको भी कुछ नियम की छूप छाट ले सकते हैं, लेकिन समसीतोष्ण वालों को हर चीज का हिसाब किताब रखना है, माइक्रो और मैक तो आपको हर चीज का हिसाब किताब करना है सोने का, उखने का, बैठने का, खाने का, पीने का, चलने का, दौरने का, हर चीज का हिसाब किताब करना है और जो हिसाब किताब ऐसा हो कि आपके जीवन में आ जा रहा है आचरण में आ जा रहा है सुवर से शाम तक की जो जिंदे भी है इसमें आ जा रहा तो वो बोलते हैं कि सरस्टेश्ट है और अगर उसके हिसाब से आप आचर करना शुरू कर दें तो वो मानते हैं और कहते हैं गारंटी देते हैं कि आपका जीवन हमेशा मेरे लिए रहे रोग भूत रहे अब वो कहते हैं कि यह जो समसीतोशन इलाके में रहने वाले लोग हैं इनको सोने, उठने, बैखने, खाने, पीने, हर चीज का ध्यान करता है तो मैं खाने पीने से शुरू करता हूँ और स्वास्तोस में आता चला जाएगा वो आपके अपने आप समझना आजाए खाने पीने से शुरू करता हूँ और अंत खर्णवां सोने उठने बैखने से चलने के पीने से खाने पीने को बारे में चलत विशीत सौने बात बट कहते हैं कि समसीतोशन इलाके में रहने वाले लोगों को सबसे ज़्यादा ध्यान अपने पेट पर रखना है क्योंकि पचन शक्ति उनकी सरवश्रेष्ट नहीं हो सकती प्रयास पूर्वक करनी पड़ेगी आपकी तो पाचन शक्ति है न वो सरवश्रेष्ट सामने रूप से नहीं होगी प्रयास पूर्वक करनी पड़ेगी और वही बागवट बोलते हैं कि दूसरे कुछ छेत्रों के लोग ऐसे हैं जिनकी पचल शक्ती सामले रूप से सर्वश्रिष्टों की विना प्रयास के भी मिल जाएदे आपको प्रयास करना पूरेदे तो आपकी पचल शक्ती सबसे अच्छी हो, ये वो बहुत जोड दे के कहते हूं, बागबटे कहते हूं कि समसीतोश्व इलाके में रहने वालों को पाचल शक्ती सरश्रिष होना चाहिए, अगर उनकी पाचल शक्ती अच्छी है, तो उनका जीवन सुखी है, ये हमें ध्यान बखना है, तो हमारी पाचल शक्ती सरश्रिष को उसके लिए पहला सुख उनों ने लिया बोधनान के रिशुक वारी, इसका अधर बोजन के अंतुमें पानी पीना, जहर पीने के बरादर है, जो लोग समसीतोश्व इलाके में रहते हैं, उनके में, सबके लिए में हमारे म जहाँ 杯ते हैं, हम अगर खाना काने के बाद पानी पीई हैं, तो बागबट के लिशी बोलते हैं, कि हमने जहर पी लिया, इतने कड़े श़ब्द में वो कह रहे हैं अस बात, क्यों वो एक्स्प्लेनेशन है वो ये कि जो सम्सितोशन इलागे में रहने वावें लोग हैं वो जैसे ही खाना खाना शुरू करते हैं उनका पाचन दे तुर्ण शुरू हो जागा और खाने का पाचन करने के लिए उनके शुरू में अग्मी प्रदीत होती है जैसे रसोई घर में अग्मी प्रदीत होती है वो जन पकाने के लिए वैसे ही पेट में अग्मी प्रदीत होती है वो जन पचाने के लिए बहुत सुंतर उल्हाराण वो दे रहे हैं इसके लिए वो यह कह रहे हैं कि हमारे रसोली घर में दूद है और चा guar भी है लेकिन अगनी नहीं है तो क्या करें दूद चाенты को मिला हो अगनी नहीं है तो खीर कभी भी नहीं बनेगी हमर पास चाबल है और पानी है अगनी नहीं है तो चाबल कभी भाद नहीं बनेगा हमर पास दाल है और पानी है अगनी नहीं तो दाल नहीं पकेगी भाजी अच्छे से अच्छी है मसाला और भी अच्छा है अगनी नहीं है तो भाजी नहीं पकेगी ऐसे ग्रीसियों उधारण को आपको दे सकता तो वो यह कहते हैं कि जैसे रसोली में अगनी का महत्व है ऐसे ही पेट में भी अगनी का महत्व है पेट में अगनी है तो भोजन ठीक से पचेगा नहीं है तो नहीं पचेगा और वो कहते हैं कि जो भोजन नहीं पचा सके वे, उनको जीवन में 108 रोज आने ही वाले हैं, कितना भी वो बचा उता है, क्यों आने वाले हैं, तो वो कहते हैं कि भोजन पचे गा, तो रस बने गा, रस में से मासमज़ा रखतवीर मल और मूत्र बनेगा, नर्भूत्र शरीर के काम नहीं है तो बाहर में पर जाएगा मासमज़ा रख्टगीर शरीर के काम का है तो शरीर उसको धारण करेगा और ये मासमज़ा रख्टगीर ही है जो शरीर को चल रहेगा बात समझ में आती है और सीडी से है आपको अगनी की ज़रूरत है जैसे रसोही में वैसे प्रेट में तो अगनी चाहिए खाना खाते ही ये अगनी जल जाती है ये ओटमेटिक है आपने भोजन शुरूर किया अगनी प्रजिक्तों में अब ये अगनी तब तक जलती है जब तक कि भोजन का रस नहीं बन जाता है और भोजन का रस बनने में लगभग सामन में रूप से एक गंटा लगता है रस बनकर आगे जब भोजन पच्चता है उसमें चार गंटे लगता है रस बनने में एक गंटा लगता है तो बागबटे रिशी का कथन है कि जब तक रस नहीं बना तब तक पानी नहीं पीना चाहिए क्यों रस बनाने के लिए अग्मी जल गई है आपने गिड़ गिड़ फानी पी लिए अग्मी खाम्स हो जाएगी रस बने गाने गोजन सड़ेगा और बागबट कहते हैं कि सड़ा हुआ गोजन एक सो हाट फोड पैदा करेगा कौन बाँजन लोग पैदा करेगा ऐसे लिखी हाइपर ऐसे लिखी अलसर तर्किक अंसर गैस बना जलन होना हट्टी रखारे आना मूने से पानी आना यह सब और यह तो छोटे छोटे हैं और अंतुने खतरनाक से खतरनाक हो पेट का कैंसर बड़ी आप का कैंसर इंटिस्टा है तो इस विए आप घर रहते हैं उस इलाके में खाने से ज़्यादा महित को पचाना तो आड़ पाचल पर ध्यान दीजिए तो उसका सूत्र है खाना खाने के बार पानी मत पीजें. चलेगा है?, नहीं चलेगा. कई लोग कहते हैं यह हम तो गटा गट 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 लोता भरजब तक पी नहीं लेते, चैह defense को शाणते ही नहीं होते, आप बहुत गलब कर दोंगे. अगर आप खाने के तुरण बाद मोटा बनके पानी पी रहे हैं, तो मत दीजिए, बंद कर दीजिए, इस आदत को बदल दीजिए। फिर कई लोग कहते हैं कि अगर खाने के बाद पानी ने पीएं तो गला साफ नहीं होता। तो उसके लिए विकल्ब है। क्या विकल्ब है। तो वो कहते हैं कि पानी छोड़ कर, कोई भी ऐसा तरंपदार्थ पीजिए, जो अगनी में मदद करें। विज्यान की भाषण में इसको हम ऑक्सिदेशन कह सकते हैं। माइट्रो कॉंट्रिया में अपसिजेशन होता है। यह हम विज्यानी की भाषण में आदुली विज्यानी के कह सकते हैं। बादबठ पर उसको कहते हैं कि फेड़ने जधर अग्री हैं। जधर का अग्री प्रदीप लिए। तो वो कहते हैं ऐसा कुष्पी लोग जो अग्री को और ज़्यादा बढ़ाए। शांत ना करे। तो अग्री बढ़ने वाली क्या क्या चीज़े हैं। तो वो कहते हैं सबसे अच्छा है दही का मठ्ठा। फिर दूसरा कहते हैं दूद। और तीसरा उन्होंने बताया है कोई भी फल का रस। खासकर खटे फलों का रस। जैसे संद्री का रस। मुसंवी का रस। अंगूर का रस। टमाटर का रस। ये सब जो खटे रस। नीवु का रस, आमले का रस, अनन्नास का रस, यह जो खट्टे रस हैं, यह अग्मी को अर्पवित करते हैं। तो चरग उशीय बोलते हैं कि भोजरी के बाद या तो कोई रस पीओ कि गनली का द्संत्रे का पीओ दो मुसंनी का पीओ आम का पीओ अनाय का पीओ अंगुर का रस पीओ कोई रस प्यो खाना खाने के तो मठ्ञाप मिलू ! और नहीं तो दूप पीत, आप भूद कप पीना है, मठ्ञा SH aynı बात जूप पीजा आठी लिए वह ए इस इस प्स का Jest तुबह का भोजन किया है तो डूप पीत दूपह का भोजन किया है तो दूद को पीना इसमें इंटर्चेंज नी नहीं चले लिए दूद सुबह पी लिया, मठा राथ को पी लिया, जूस दुपर को पी लिया, ओकेते हैं सब क्या आश, इतना सोटे लेवन पर बूल वह, इतना मािको है, इतना लीख है, रस पीना है तो सुबह ही पीना, मठा पीना है तो दुपह कोई पीना है, और दूद पीना है तो रात पर पकांग़ole, तो आप खाना खाने के बाद ये तीन चीज़ां पी सकते हैं। जूस पी लिजे, मठा पी लिजे, दूद पी लिजे, पानी मत पीजे। अब आपके अपने का तुरुद प्रशन आएगा कि जूस में भी तो पानी है। और मठे में फानी ही पानी है दही तो थोड़ जैं। और दूद में तो आप जानते हैं, नब्बे से ज्यादा प्रतिशन पानी ही होता है, तो चरक रिशी अद्वत हैं, वो सौरी बाग अद्वत हैं, पानी मत प्यों ऐसा बोलते हैं, और जूस प्यों ऐसा बोलते हैं, जूस में पानी है, मट्टे में पानी है, जूस में पानी ह इसका बहुत सुंदर उत्तर उन्हों में दिया है। और यह उत्तर आपको समझने आ जा है तो मैं एक फिल्म के गानिय का उधार ही देता हूं। आपको जल भी समझते हैं। हर देश में कोई फिल्म बनी के नाम नहीं आगे। उसमें गाना था पानी ये पानी तेरा रंग कैसा। तो पानी ये पानी तेरा रंग कैसा। तो पानी ये पानी तेरा रंग कैसा। तो उत्तर है जिसमें मिलाओ उस जैसा। पानी का अपना कोई रंग नहीं है। पानी का अपना कोई गुण में है। पानी का अपना कोई तब तो नहीं है, वो जिसमें बिला दो, वैसे ही वे जाता है, तो जूस में पानी को है न, वो जूस के जैसा है, दही में पानी जो है न, दही के जैसा है, और दूद में पानी दूद के जैसा है, वो पानी नहीं है, दूद में पानी दूद है, मच्टे में तो पी सकते हैं, जूस में तो पी सकते हैं, तो पहला सूत्र हो गया, चलक सौरी, बाढ़ लगते रिशी के अमसार, खाना खाने के बाद पाई नहीं पीना है, पीने के लिए तीन चीजे हैं, जूस, मठ्ठा, दूर, जूस सबेरे, मठ्ठा दूपैर को, दूर, शाम को, ये एक छोटा सा सूत्र, मैंने डाइविटीज के सेपरों मरीजों को कहा कि तुम करो ले, जो डाइविटीज के प्रेशन के न, जिनको किसी को भेंकर दाइविटीज, दस साथ से, बारे साथ से, और वो कहते हैं, जी कंट्रोल भी नहीं आती, तीन तीन पार इंजेक्शन प्रेशन के क्यों भी नहीं आती, उनको ये एक सूत्र मैंने बताए कि कर लो, मुफक में है, बारवर्ट निशीता, इसमें कोई कॉपी राइट नहीं है, खर्चा करने के ये कुछ नहीं है, कर लो इसमें बुरा ही क्या, तो जिसने भी किया है, चार-पांच महीने के बाद हरे में मुझे खुर्टिया राजी भाई, काम बहुत आता है ये समय, कोई बोलता है कि मेरी शुगर, चार-पांच के उनकर कभी नीचे रहती ही नहीं थी, और ये एक सूत्र कालंग किया है, तो 170 तक आ गए है, बिना किसी दवाती मदद के, सिर्फ इतना ही किया है, कि किया है, तो जूस पिया है, दुड़ा को बोजें किया तो, मठा पिया, रात को पिया तो, तूट दूटे, और ये दाइबिटेस वाले अकेल हो नहीं है, मैंने कुछ ऐसे लोगों को बता है, जिनको गैस बंती है, पेसमे जलों होती है, खट्टी ड़कारे आती है, ऐसे ल खर्चा कुछ भी नहीं है, मुफत का, बस इसमें आदर बदल है, आदर बदलने से बदल जाते है, शरीर के बारे है, बागवाश विशी कहते हैं कि ये बहुत फ्लक्सिबल है, आप जैसा चाहो ऐसा हो सकते है, आप बलल दो, आदर बदल जाती है, कल से शुरू करते हैं, ये आगे का एक छोटा सा नियम है, वो नियम तो में है, लेकिन पूप नियम है, वो ये कहते हैं कि जिन लोगों को खाना खाते समय पानी की जरूरत है, वो क्या करते हैं, तो उनके लिए उनके लिए उनके कहा है कि खाना धीरे धीरे चबा चबाते खाने, तो पानी की मुझे मालूम है कि मेरे दांट 28 है मुझे मालूम है आपको मालूम है किसी को 30 है किसी को 32 है किसी को 26 है बागवत प्रिशी कहते हैं कि जित्ते दांट उत्ती बार चबाओ तो 30 दांट है तो 30 बार चबाओ 28 है तो 28 बार चबाओ तो वो कहते हैं कि दाथ के हिसाब से चबाओगे तो बीच में भी पानी पीने की जरूरत नहीं पढ़ेगी क्यों मुँ में जो पानी बन रहा है जिसको आप लार कहते हैं चबाई के ज़्यादा तो ये खुद ही इतना ज़्यादा बनेगा कि खाना आपने आप लीचे उसल जाएगा पानी की ज़रूरत नहीं पीना है बोजन के बार पानी नहीं पीना है और उपनी अम है बोजन को देरे देरे चबा चबा के खाना है अच्छा आपने आपको एक दूसरा उधारम बितम तुरंत आपके ख्याल में आएगा बाद मेट रिष्टी ने ये जो सूत्र दिया इसका पालन मनुष्य को छोड़कर सब जीन करते है मनुष्य छोड़कर गाय को देखा गाय को शुबह खाना काईगी पानी कभी गाय को प्याएगी ़ुक्रा निपार कोक्यी मनुष्य को नई मादब भेस से भी गया दीता है विया दीता है और जानवरों से जादा मूर की। कभी आपने सुना गाय को डाइडिटीज हो गया, या भेस को अर्फराइटीज हो गया, या बैर को कंदे का दर्ण हो गया, दो-तीन तर्माल रोज लाता है ले जाता है धिर भी कंदे का दर्ण नहीं होता। हम अपना वजन शरीर पर ले जाते हैं तो हमारे तंदे सरक जाते हैं। तो यह गाय बैस हम से जादा स्वस्त हैं। पक्षियों को आप देखो, सुबह सुबह आना चुगेंगे, पानी दुपहर को ली पिएगे। तो हर पक्षी और पशू पानी और खाने के बीच में चार कहंटे का अंतर रखता है। बागवट कहते हैं कि वो मनुष्य से जादा होश्या है। हमको यह समझने की ज़रोगा। और अगर हमने यह समझ लिया तो पक्षी स्वस्त हैं, हम दुश्त हैं। तो कल से आप यह शूर करोगा। खाने के बाद पानी नहीं पुना। खाने को इतना धीरे चबा चबा के खाना कि वो पानी की तरह से नीचे होता है। ठीक है। नहीं समझ में आया हो तो अभी तुरंत आपने। इस बात को समझ में नहीं आया कि तुप्र ही तुप्रु तुप्रु आप। लेकिन सुगह यह रहां है। जितने भी रसीले फल है, उनके खाने का समय सुबह है, जितने भी ठोस फल है, उनके खाने का समय दुपह है, रसीले फल सुबह है, ठोस दुपह है, आप सब को समझ में आ गया, आपको भी, आगे बढ़ू, दूसरा सुत्र, बहुत अच्छा, दूसरा सुत्र और भी अच्छ वो यह कहते हैं कि पानी आप पीते हैं बोजन के बाद पीजिए कम से कम यह कढ़ते बाद कीजिए लेकिन पानी पीजी एक ऐसे हैं खाना जैसे खाना है चबा चबाते हैं तो पानी कैसे पीना है तो चरक रिशीर कहते हैं पानी ऐसे पीजी है जैसे चुड़िया पीती है कुट्ता पीता है, चाट चाट के बने पीता है, चुडिया एक एक ब्रॉप पानी पीती है, तो मनुष्य के लिए वो कहते हैं, पानी सिफ करके पीना, गूट गूट पानी पीना, थोड़ा थोड़ा पानी पीना, यह अभी हम मुह से लोटा बराते हैं, गट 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 यह बहुत गलब करींगा है गिलास लगाते है खाली तब ही होता है जब फूटा यह गलब करींगा है पाली ऐसे पीना चलिए एक धूब एक एक सिफ जैसे आप धरम धूब पीते हैं ऐसे पाली पीने की आगउट डाली आगे हैं क्यों उसका कारण वो यह कह रहा है कि मुह में जो लार बनती है ना ये शरीर की सबसे अच्छी आउशनी है और आप ये जादते हैं और महसूस भी करते हैं कि जानवर सब अपनी बड़ी से बड़ी चोट को चाट-चाट को भी कर लेते हैं क्यों फी उस लाइवां में मेडिसे हैं तो मनुश्र के स्लाइवां मेडिसे हैं और भाग मंट का ये कथन हैं बहुत गहरी बात उने कही है कि पूरे ब्रह्मांड में यही लार है जो वात्पित और कफ तीनों को संतुलन रखती है तीनों को एक साथ संतुलन रखने की पातत इस लार में है और वो ये कहते हैं कि ये लार अगर शरीर में ज्यादा मात्रा में अंदर जाए तो वात्पित कफ तीनों का संतुलन रहेगा और वात्पित कफ के असंतुलन से रोग आता है अगर ये तीनों संतुलन है तो रोग क्यों आएगा आपको ये रोग होते हैं तो गुट गुट बढ़ के पाने कर सकते हैं कोई प्रकरती और वातावरण के हिसाब से पानी का तात्मान तै करें को आपकी प्रकरती और वातावरण मेने आपसे का सम्सितोष्ण है तो पानी का तात्मान भी वैसा ही होना चेहाँ माने आप थंडा पानी नहीं पी सकते मानिए फ्रीज में रखा हुआ पानी आप नहीं पी सकते बरफ में डाला HFA PANI आप नहीं पी सकते यह आप के लिए भर्जित है तो आज से ठरड़ा पानी गुना बन कर देड़ें फ्रीज का पानी बन कर देड़ें बरफदादा वादर करने और नहीं करेंगे तो क्या होगा? ये भी उनों बढ़ाएं. वो ये कहते हैं कि अगर सम्सीतो श्रुष्णचेतर में रहने वाले लोग ठंडा पानी पिएगे तो क्या होगा? तो वो ये कहते हैं कि उनको सबसे खराब एक रोग होगा मलबदददा म मलबददा में अस्टिपेशन, कबजियत. और मैंने ये बहुत अच्छे से अपनी आपनों से देखा है. रोज में देखता हूं उस बाश्रुष्णचे जो लोग ठंडा पानी पीते तो चिल्ड बाटन फ्रिज में रखा, उंकर से बरफ डाली के पीते हैं, वो सबेरे गीते हैं, क्यों परते हैं, कोये साफ में होता, इसलिए परते हैं, प्रतिक्ष्य घर में परते हैं, कर gosh करा ना परता है, फिर भी नहीं होता है गाना में आते हैं मेरे सब्तुनों की रागी कभी आई जी आती नहीं फिर खखार के एक बार आजा आजा मोट नहीं आती हुआ तो भागवट विशी बहुत स्वष्ट कहते हैं कि समसीतोश्र छेतर के लोग फ्रिस का पानी पिये बरफ का रहुआ पानी पिये तो मन बद्धता होगी मन बद्धता होने से 130 गों गाएंगे और जिनक नी भर आप उनी दोगों से लड़ते हुए मर जाए इसलिए पानी पूंद पर चेंगीर से 30-90 का पानी दोगों से क्टोफ दिकर फिरस आंगे उसको तर सल्वल भाषण में कहें कए हलका गर्म पानी पिये पोसा पानी पिये अंगेिकर मट्की के पानी का उन्होंने बोला है कि जब बहुत गर्मी है तापमान 40 गिरी के उपर निकल रहा है तो आप मट्की का पानी की सकते हैं तो ये तो 3 महीं ही होगा मही जून बहुत अधिक होगा तो अपरेल मही जून में मत्की का परिये बाकी दिनों में उसा पानी पुमबट पानी हलका गर्म पानी गुद्बना पानी भी पीज़े में तो पालन नहीं होगा तो मैंने बता दिया। टॉइलेट प्रूम में एक एक गंड़ बैठी। एक बार नुम्वायों में एक फैमिली में गया तो मैंने उनको पूछा आपने ये कमोग सीट क्यों बनाए तो ये ये यूरोप वाले बनाते हैं। आपके कमरोग सीट क्यों बनाया पाइलेट को, हिंदुस्तानी पध्यदी का क्यों नहीं बनाया? उनका राजी बाई बात ऐसी है, हिंदुस्तानी पध्यदी में पांच मिनन बैठ सकते हैं, हमको एक रहंपे बैठना पड़ता है, इसलिए इसको सीट में बना लिया, आराम ज सुंदर इख्वाग के लिखाए, उसको आप हमेशा याद रखिए, वो कह रहे हैं कि स्वस्त कौन है, तो ऐसे तो वो कहते हैं, जो स्वा में इस्थित है, वो स्वस्त है, लेकिन ये तो वो कहते हैं, एक ऐसी परिभाशा है, जो बहुत लोगों के समझ में नहीं आई है, स जितना कम समय लगता है, वो उतने ही जादा स्वस्त है, इसको समझे आप, टॉइलेट रून में, संटास धर में, जितना कम समय जिसको लगेगा, वो उतना ही जादा स्वस्त है, कोई 10 मिनिट में बाहर आ जाता है, कोई 15 मिनिट में आएगा, तो 10 मिनिट वाले से जादा स् ये बात आप कभी भूलना ने इसको आप बिल्बूल दिमाज में कहीं फिक्स कर दो अपने ब्रेंग के कमकुपिल में डाल दो कि टॉइलेट रूम में जिसको जितना कम समय लगता है वो जिन्दिगी में उतना ही जादा स्वस्त तो आप कोशिश करते रहो कि आपका टॉइलेट रूम का समय कम होता चला जाए तो ये तबी संबल है जब पानी आप गुर्बूना पियें कोशा पियें गुर्बूर परके पियें बोजन के बाद ना पिकर एक गंटे बाद पियें ये सब उपाई जो आपको अंद में लेकर जाएंगे कि टॉइलेट रूम का काईम आपका बहुत कम हो जाएगा और आप खुल कहसूस करें लिए कि आप वस्त पर के चलाएगा तो वो गोंते पानी से दिन की शुरुआता है पानी से सुबह उचते ही सबसे पहले चीज शरीर में कोई जाए तो वो पानी ही होना चाहेगा अब हमारी जीवन शरीर ऐसी है कि उचते ही सबसे पहले चाल जाती है और कई लोग तो ऐसे हैं लोटा भर-भर के पिकर चाएगा त दिग्रेट कुछ लोगों को तंबा कुई ये सबसे पहले अंदर जाके उठते बाहनों में पर इशी कहते हैं कि उठते ही अगर कुछ अंदर जाना है तो पानी जाना चाहिए माने पानी से बिनकी शुरुवाट करिए और इसको उन्होंने एक दूसरे सुटर में लिखा है उशा पानी करिये सुबह उसके पाणी पीजी अब आपसे कोई लोग ऐसे हैं कि जैस घान का पालं करते हीं तो सीमा को तोर कर बाद में रही भाद सीमा करिये जहां तक आपकी सीमा वहां तक धर्म पालं करिये वो ये कहते हैं कि दिल की शुरूआ आप पानी से करिए और रात्त्री का अंप दूद्से करिए माने रात में अब कुछ खाना नहीं है आख़री चीज जो आप ठा रहे हैं तो वो दूद्ध ही होनी चाहिए और सुबह जो सबसी पहली चीज आप पी रहे हैं वो पानी ही होना जाए तो रात को सोते समय दूद, सुदा उसते समय पानी ये है नीम चौजा और वो ये कहते हैं आगे, दूद पीने के साथ वो ये कहते हैं कि दूद अपने आपने इतना स्वाधिश्ट है कि उसमें कभी भी मीची चीज मिला के पीदी की ज़रूरत ने पने शक्तर मत मिलाएं, बूर मत मिलाएं, खान मत मिलाएं, बूरा मत मिलाएं, कुछ मत मिलाएं दूद जैसा है वैसा ही पीचे जाएं लेकिन उन्हों ने इस बात कर बहुत जोल दिया है कि दूद पीना है तो गाय का ही गव गव शब्द का इस्तेमाल किया भैस के दूद के लिए नहीं कहा और यह हमें दिखाई दे रहा है जब से इस देश में भैस का दूद पीना शुरू किया है लोग भैस जैसे ही हो रहा है आप देखों भैस कैसी है सड़क में खड़ी हो जाए सामने से ठ्रक आए पीछे से बस आए कितना भी हौर भजाए भैस अठी वहीं खड़ी है अकल नहीं हगे कैसे भैस की चड़ में भुश जाए है और भुश गई तो बाहर नहीं है मारों के घंटा फिर की नहीं है और भैस का बच्चा जो भैस का गुश पीता है आप जानते हैं जनम ये पर ही गिर जाता है खड़ा नहीं गह सकता और चार-पांच दिन तो हिलता भी नहीं है इतना अलसी है तो फड़ा रहता उठा के दूसरी जगे रखना पर जाता और गाहे का बच्चा देख लो गाहे का जूफ पीता है जनम लेरी के आजए गहंटे में तो अपने आप खड़ा हो जाता है अगले आले गहेते में तो जनमिक शुम कर देता ठोना शुम सब्स ज़का और दो गहेंटे के बाद को अप कड़ नहीं सकते इतने दौः जाता है क्यों गाहे का देख किका तो गाहे के घूफ में चुस्ति के फुन्ति है भेस के घूफ में आलस से है और भेस्ता दूँद हमने किया है, हमारे पुर्खों में किसी में ने ईत्या, बगवान क्रश्ण ने कभी भेस्त दूँद नो relate, राम जी में कभी भेस्त कुणेucker दें, मैं कभी घडाद सोचता हूँ, बगवान तो साथ लाख गयप आउते थे, एक भैस को रखी सकते हैं जो रेक्ती साथ लाग गाय का पाला ने कर सकता वो एक भैस को पाली सकता रहा एक भैस नहीं रखते हैं क्योंकि कोजा इसको भैस कैसे है राम जी ने कभी भैस नहीं रखते हैं दर्त महभाल के पास कभी भैस नहीं तो जाना है गए अम्राज के पास, तो थूप भैस का गूर्तियों, मुझे कोई तक्लिफ हो नहीं, आप क्यूँ और ये बात को विज्ञान के आधार से बता देता हूं, सारी दुनिया के बैक्यानिक ये मानते हैं, और रिसर्च की हो गई है, कि भैस का गूर्तियों तो शरी हैं आप्र कोलिस्ट्राम जादा बनेंगा, और यह कोलिस्टॉन जी है कि हिद्य गात पुड़ाता है, और घगज पास यान नहीं किरेंगा, तो भैस का दूजिट पीने के लिए नहीं गोला, बामर्त भैस की ने गहाँ है, का दूज की हुँद आए, तो तो नोस इन से बि तो तो गाये का दूद पीजिए रात को सोते ही समय है और आप मेंसे को लिगो ऐसे हैं जो राती भोजन नहीं करते हैं तो जब भोजन का आख़ी चुरण है तो भी दूद पी लीजे उसके बाद कुछ पीने का नहीं है तो चार सुत्र हो गए पहला सुत्र रिपीट करता हूँ भोजन के तुरण बाद पानी नहीं पीना कम से कम एक गंटे बाद पीना दूसरा सुत्र है भोजन को चबा चबा के ठाना इतना चबाना कि पानी की जरूरत ना पड़े तीसरा सुत्र है, कभी भी थंडा पानी नहीं पिना है, पानी हमेशा हल्का गर्म गुद्वना पिना है चौसरा सुत्र है, पानी भूर भूर गड़ के पिना है, गड़ के पिना है पाजरा सुत्र है, दिल की शुरुआ आप पानी से करनी है, माने उशा पानी करना है जब इने आप सोपरूप हैं और पहली चीज मूह में जाए तो वो पानी हो जाए जाए कितना अब आपके मन में प्रशन आएगा जी कितना तो चरख रिशी सोड़ा बार्वट ने कहा है कि आपके वजन के हिसाब से पानी की मात्रा प्रे करें वजन कितना है उसके हिसाब से अलग-अलग मुक्ती के लिए अलग-अलग पानी की नात्रा है किसी का वजन अगर सब्तर किलो है मानी की तो उसको कम से कम पांच लितर पानी की बात करें जाएगा किसी बस 8 kg है तो कम से कम 4 भी कर पाएं 50 kg है तम से कम 3 भी कर पाएं सुबह में पूरे दिन में मैं जो बात कर रहा हूं कितना पाली बिना तो पूरे दिन में सुमझ सुकर तो फी भी पाई जो चार लीटर पामी पक्का करनीजे एक दिन में साथ किलो बजन है तो चार लीटर पामी पक्का करनीजे पचास किलो बजन है तो तीन लीटर पामी पक्का करनीजे तीन लीटर से नीचे वो बोलते हैं कि किसी तो नहीं कि तो वो बोलते हैं कि पच्छास केलों से अगर कम बजन है तो वो विमार है वो बोलते हैं कि अस्वस्त है उसको बजन बढने का कोई उपाय करना के तो पानी बढ़ जायेगा सौ किलो बजन है तो पानी बर जाएगा ये ध्यान रखेंगे पीने का तरीका सिर्फ करके पाने की मात्रा बजन के रिसाब से और हल्का गरुण पाने अब इसमें से सुबह इतना पीना ये बात रहोंने कैल्कुलेशन करके बताई है कि जो पुल पानी आप पी रहे हैं उसका सबेए पीड़ के वंथर सुबह का प्रहे 10 और निटर में में सब्काराथ क्या हैं कि जो पुल सब्सक्राइद हो चार बज फिज एक अब ये, तो दीरे दीरे पीते जाएंगे और उनका ये एक छोटा सा सुफ्र मैंने बहुत लोगों को अजमाया ऐसे अभी-अभी मैंने थोड़े दिन पहले एक लेक्टी पर अजमाया तो बिचारा अमेरिका से वापस आजया क्योंकि उसको नौकरी से निकान गिए अब दूसरी किसी कंपणी में नौकरी नहीं मिली तो अमेरिका में अगर नौकरी ना मुझे तो रहना बढ़ा मुश्किल है तो दोलागों बसा जया अभी बेंग लोग में रहता है तो यहां अने के बाद उसने बहुत सारे प्रयास किये, जिमरीजियन में लिए, एरोबिक्स करना शुरू किया, योग करना अनता है, तीन सान के बाद भी वैसे का वैसे, कुछ रास्ता बता कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैंने का भाई मेरे पास को कुछ नहीं रास्ता नहीं है। बात बंट रिश्टी के कुछ सूत्र है अगर कर सबते हैं पालं कर लो। जीक चाहतो पालं कर लिया पाँच, अज उसको एक साल और साथ मुणी हो गया, एक साल और साथ मुणी हो गया, उसका बजन मात्र सबतर कीलो है। कि 170 किलों से 70 किलों सिर्फ ये सूथर का पादल करना से और मजे की बात यह है वो खुद कहता है कि मेरे शरीद में कोई पंजोरी नहीं है फ्रेशनेस है कि शिप करके पानी की में लगा पानी मोजें के विए पेंटे के बाद हरिका गुपोना पानी सुबर उफते ही पानी वजल अपनी आप उसका कम होगा तो मैंने वेती जी को पूछा कि अब उसका 70 किलों आगे आगे क्या होगा तो उनका चिलता मत करो इसके कि समानुपात आजाता है उसके बाद बजन करना कम प्रते कि अब समानुपात कंसा अब समानुपात करीा समानुपात की आवड या दिप सको अजय में पर चैक्टिस पर दो मिद्म करने क्या है कई बारूजन लोही जाता है फिर दुपारोंquarter राते चिपछ है बहुत लोगों को मैंने देखा है दवाई खाके बजन कम किया बजन फिर पहले से ज़्यादा बढ़ गया उपवास करके बजन कम हुआ कई बार उससे ज़्यादा हो गया लेकिन ये चरण विश्य सुरी बाद मठे का सुर्ट रितना अगुध है कि जितना चाहिए वहिपर लाके शरी jazz को छोब देता है तो आप कन से शुरू करते हैं आपको कोई exercise होती है नहीं होती secondary है उचोवास होता है नहीं होता secondary है योग प्रायाम कर सकते है नहीं कर सकते secondary है आप कहीं जा सकते है गुनने तहने secondary है कर दो कल से आप में से जिसकों भी लगता है कि मेरा वज़न ज्यादा है चार मिनी के बाद मुझे एक छोटा सा फोन कॉल करना नहीं तो पचास पैसे का एक पोस्ट काड लिखना मैंने सेटरों लोगों को पताया है एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसने फोन पर बुला हो लाजी बाई मुझे कोई फाइदा नहीं हुआ ऐसा आज तक एक भी आप लिखना हो रहे है ये हमारे खान पान में स्वास्त घुसा हुआ है कैसे ये कुछ हुआ है इसके आगे ठीक ये चार तो महत मेंतु के सुत्रे हैं इनके साथ जुड़े हुए दो तीन सुत्र और नहीं है वह ये कहते है कि जो समसीतों शुरु छेत्रों में रहे वाले दो नहीं है उनको भोज़न अगर करना है तो कभी भी खड़े हो के नहीं करना है इस्टेंडिंग पोजीशन में खाना नहीं खाना मानि भुफए सिस्टम और आपके यह नहीं है वह बफैलो के लिए बुफएसस्टम भफैलो सिस्टम आपके यह लिए नहीं मुनश्य के लिए नहीं है वाग वर्ट रिश्वी इस बात पर बहुत जोड़ देते हैं कि समसीतो शुचेत्र के रहने वाले बोगों को खाना हमेशा बैठ के ही खाना चलिए तो आप बोलेगे कि आँ दाहिने देवल को बैठ के नहीं नहीं जैसे आप अभी बैठे हैं पैसे बैठे हैं अभी आप बैठे हैं ये सुख आसन है योग की भाषा में उसको सुख आसन कहते हैं इसी में बैठ के खाना खाना इसके बाद अगर कोई उसरा आसन है खाना खाने के लिए तो बाद हटने बोला है दोनों पैरों को बैठ जाना घुटनी मोड़का जैसे गाय का दूट निकालते हैं उस पुजिशन में बैठ के दूसरी पद्धिती है सबसे अच्छी ये है जिसमें आप अभी बैठे होई दूसरी पद्धिती है जैसे गाय का दूट निकालते समय हम बैठते हैं जमीन के कोई काम करते समय हम गुटनों के बन बैठते हैं तो आपके घर से डाइमिंग पेबल पिदा कर दो आप केंगे जी खरीब लिया है कबाड़ी को बेच लो बहुत सारे कबाड़ खरीब लियते हैं बेच देना ही अच्छा है उसका तो आप प्ज ुम्विय, इसच आपके लोग थन्दि अर्या में रहते हैं बहुत सर्दी इसे और यह जमिन पर ना बैठ से खाना काझने तो चलेगा अँग मैं वह नोग कुष्णी के लोगए अगर मेच पुर्सीं मे बैठ से समय तो चलेगा हिमाचन के लोग अगर वेज़ कुरसी में बैठें तो चलेगा अमरीका लिवरूपाली अगर वेज़ कुरसी में बैठte खाएं तो चलेगा दमतरी वालों को नहीं चलेगा तो आप गुलेगे, जी डाइनी वेवन का क्या करें कोई दूसरा उपयोग लेनों नहीं दे सकतें तो कबारी कुदेचें। खाना खाने के लिए तो उसका उपयोग कभी भी मत करो। इसके आधिकाई को सुनता है। बहुत सुन्दर है वे तो कि जैसे खाना कभी खड़े होके नहीं खा सकतें। कि भागवट रिशी बोलते हैं पानी भी कभी खड़े निए नहीं . पानी बैठके ही नहीं .. और वो बोलते हैं कि कभी कोई इमरजेंसी है मजबूरी है तो पानी को पीते समय आप फौरवट बेंड़ें आगे जुप जायें कमर से घुटनों से नहीं कमर से जुखिए आगे, फिर पानी पी लीजी, जैसे हम प्याओं कर पानी पीतें तो वो बोलते हैं, ये second best position है पानी पीणे की, प्याओं मैं आगे जुखकर पानी पीना, नहीं तो आप जैसे लगे ऐसे पानी पीना इसके आगे का एक नियों है कि पाने आपने पी लिया तरीके मैंने बता दिये कितना पी लिया, कैसे पी लिया यो भी आ गया अभी उसके आगे का नियम वो ये कहते हैं कि खाना जो खाते हैं संसी तोष के चेक्तर में वाले भारत और भारत के कई इलाखे वो यह कहते हैं कि दुपहर का खाना कभी भी खाएं तो उसके 20 मिनट खाने के तुरण बार 20 मिनट विश्राम लेना बहुत जरूरी है दमतरी वालों को तो बहुत आवश्चक है अर रायतों वालों को भी आवश्चक है भारत के 680 जिले दमतरी ही कैसे हैं सबको दुपहर के खाने के बाद 20 मिनट विश्राम की बहुत आवश्चक है और वो 20 मिनट विश्राम की बाद कहते हैं तो कहते हैं वामकुक्षी वामकुक्षी का मतलब यह जो बाया हाथ है न लेफ्ट इसकी तरफ लेट जाए बाया हाथ नीचे रहे, धाया हाथ उपर हो, लेड जाए, बीस मिनट लेके रहे, फिर उप जाए, इस बीस मिनट में नीद आ जाए, तो कैकर ले लीजी, उसको रोकिये मत, लेकिन पोशिश करिये कि वो बीस मिनट के आगे न आ जाए, हाँ, और यह बहुत स्कॉस्ट उनने कहा है, बीस मिनट ले लीए, बहुत अच्छा है, अगर एक घंटे हो गई है, यह दो घंटे हो गई है, तो मोटापा बढ़ना शुरू हो जाएगा, लेकिन, अगर हम इसको उल्टा पूछें, कि दुपहर को खाने के बाद विश्राम लेही में, तो चरक रिश्टी में 63 बिसील्स की लिस्ट बनाई है, यह रोग आ जाएगे, इसलिए दुपहर को खाने के बाद 20 मिनट विश्राम जरू दीजे, इस्तरी हो या फुरुष, उन्होंने बोला है, कि उम्र थोड़ी आगे है, अगर साथ साल है, तो आप एक घंटे तो विश्राम दे सकते हैं, दुपहर को, अगर साथ से 40 के बीच की उमर है, तो 20 मिनट क जादा देल नहीं सोना है, सोना है 20 मिनट, और वो यह कहते हैं कि अगर आप 20 मिनट सोने की आदक डाल लेते हैं, तो यह रात की 3 घंटे की मीद से बराबर कर लेता है, यह समय है, इतना अच्छा होता है, तो हमारे देश में कई जेगे मैंने देखा है, एक नियम जैसा है, दुपहर को कोई भी दुकान दार दुकान नहीं कोलते हैं, इस देश के ऐसे सैपनों गाओं मैंने देखे, वो शाहिद बाद बच्टे के पक्के चेले, खाना खाके विश्राम करते ही हैं, और मैंने बड़े-बड़े शेवों में लेका, मैं राजपोर जाता हूँ, राज परों का बिजिस छोर देगा, वो कहता है तरवा नहीं अपने, शरी ठीक रहते हैं, और बहुत स्वस्त हैं, ऐसे बहुत सारे हैं, तो आप भी कल से ज्यान रखिए इस बाद का, और इसका एक उल्टा सूत्र है आगे का, कि राट को जब भोजन आप करते हैं, तो तुरंत विश्वांती नहीं लेगा, बाद वर्टनेशन बोलते हैं, तो राट्री भोजन के बाद, दो गहंटे तक विश्वांती नहीं चाहिए, दो गहंटे तक स्वाद्याय करिए, भज़न करिए, जी इपन करिए, संबाद करिए, पहलने Čए चले जाएए, हजार कदम अगर आ कुछ दूसरे काम करें अब आगे करने हम हैं सोने के वारे में वो ये कह रहे हैं कि आप कभी भी सोएंगे दुपहर को या रात को तो सिर्व हमेशा आपका पूर्म दिशाने रहे तो अच्छा कभी भी सोएंगे रुपहर को या रात को सिर्व हमेशा पूर्म दिशाने रहे तो अच्छा पूर्म के बाद दूसरी जो दिशा है सोने की वो दक्षन या तो गूरुब में सिर करिए नहीं तो दक्षिन में करिए उत्तर और पश्चिन दोरों को उन्हों में क्रॉस कर दिया और उन्हों में एक्स्क्लेनेशन दिया है उत्तर की दिशा में सिर करके सोने से म्रत्यू जल्दी आई थी और वो कहते हैं कि उत्तर की दिशा मृत्तियों की दिशा है बच्कन से मैं देखता आ रहा हूँ अमने ने समझ में आया कि किसी की भी मृत्तियों हमारे घर में हुई तुरंथ हम उसका सिरु उत्तर कर देते हैं हमारे घर में ऐसा फिर मैंने देखा वोजी की घर में यही हो रहा है, पूरे भारत में यही हो रहा है, जिसकी भी मृत्तियों होती है, उसका सिर उत्तर में कर दिया जाती है, चौकि उत्तर को मृत्तियों की दिशा माने जाता है, सोने के लिए, वैसे उत्तर की दिशा बैठने के लिए बहुत तो आज से ही आप अपने बैड का पुजिशन बदर बोले से आपके बैड का पुजिशन राइबर इस और साथ और फिर आगे बोलते हैं कि सोते समय कोशिश ये करिए कि आपकी चंद्र नाडी सक्रियों हो चंद्र नाडी माने लेफ्ट नास्टर और सूरे नाडी माने राइट नास्टर तो राइट नास्टर कम चले लेफ्ट ज्यादा चले सोते समय इसकी कोशिश करिए तो बारवट तो बोलते हैं कि नीद बहुत सुखी आईगी बने दीर गनीद आईगी अच्छी नीद आईगी तो आप इसके लिए क्या करें सोते समय दो तीन इमेंट के लिए राइट नास्टर बन कर दीजिए लाइट नास्टर अपने आप शुरू हो जाएगा और वो शुरू होते ही सो जाएगा नहीं तो प्रयास पूरवग बाईन आग से सास बहेए बाईन आग से सास को छोड़िये और सो जाएगे प्रयास को वो यह करते हैं जिए थोड़े दिन आप प्रयास करेंगे थोड़े दिन के बाद को अटोमेटिव हो जाए खुछ करने ही पुड़ेगा तो यह छोटे छोटे मैंने आपको बारा नियम बता दिए आगे बताओं या बंद मैंने बारे बता दिए ऐसे दो बजार है आपकी कितनी करदे सीचिए से मैं अभी बोलता हूँ यहाँ पे स्कॉप में कर देता हूँ क्योंकि यह नियम अगर आप शुरू करते हैं तो मुझे आगे के बताने में मजा है क्योंकि आगे के नियम इसके थोड़े कटिन है यह थोड़े सरल है आसान है इसलिए मैंने पहले बता दिए आप इतना शुरू कर दो 3-4 महिने के बाद मुझे डॉक्टर साथ फोन कर देए कि बराबर लोग कर रहे हैं तो फिर मैं आजाओंगा उसके आगे के कुछ पचास और नियम बताने के लिए फिर आप उनको शुरू कर दो फिर 3-4 महिने बाद आजाओंगा सो नियम और बता जाओंगा बता दूँगा पूरे 2000 मुझे छुपा के रखने में कोई इंट्रेस्ट नहीं है लेकिन आप करें नहीं करते तो इसको लिखने में भी कोई मजा देए आप इसको कल सही शुरू करें और मेरा निवेदन है कि घर के छोटे बच्चों को बच्चपन से ये संसकार के रूप में डाल दें तो उनकी जिद्धी तो सुखी हो जाओ पनसे को एक और मुझे मुझे याद आ रहा है और जरूरी मानता हूं इसलिए बता देगा बादमट रिशी बोलते हैं कि भोजन को अगर सूरी का प्रकाश और पवन का इस्पर्ष नहीं हुआ इसको ध्यान से सुनिया भोजन को अगर सूरी का प्रकाश और पवन का इस्पर्ष नहीं हुआ तो उसे कभी भी नहीं खाना गोजल को सूरी का प्रकाश और पवन का इस्पर्श नहीं हुआ तो उसको कभी भी नहीं खाना वो जह है बहुत में सोचता रहा इसका मतलब क्या इसका मतलब ये है रैफ्रिज रेकर का खाना कभी नहीं खाना क्योंकि रैफ्रिज रेकर ये कैसी मशीन है जिस तो ना तोसूल का प्रकाश आता है ना पवन का इस परशुष फ्रिज में रखा हुआ खाना कभी बत खाना तो आप बोलेगे करना क्या फोर फ्रिज था पानी में नहीं किना फ्रिज का रखा हुआ खाना में नहीं खाना तो करना क्या कभाडी को बेंच दो कभाड भिखे लिए थोड़ी है तो कभाडी भी यह है घर में बहुत सारा कभाडी कठा कर रखा है आपने आप हिसाब कभी लगाओ मैंने एक दिन मुंबई में मुंबई में आपको से अगर कोई गया हो नेपेइनख सी योड मेरा पो 대한 सब्सक्राइब Chairman पर सब्सक्राइब हो वरुपोर्ट आप वक्राइब बोलते हैं तो था इसका आप कबाड़ भोते हैं मैंने आप हिसाब निकालो यह जाइब डाइबम इसको इत्ता है तो निद्गा 20-22 स्क्वेर फिक्ता है, मैंने पुछा अगर और बड़ा हो मानगो, 50 स्क्वेर फिक्त, 100 स्क्वेर फिक्त का, तो 100 स्क्वेर फिक्त का, तो 100 स्क्वेर फिक्त में आपने ये दाइनिंग के वुद लखा हुआ है, कितना एरिया आपने ब्लॉक किया हुआ है अपने जरा सोचे और रोज का तो तुर्ट उसके दिमांग में आगे मैं कर दो तो बहिया अपनी था है ऐसे समझ गया और मैंने समझाए कि यह गाई में कुल अच्छा नहीं है खाना खाने के लिए वो समझ में नहीं आए मैंने समझाए कि यह कुछ इस पर फिट एडिया गेर के प्रथा हुआ है गाईनी पेबल यह कितना महिना पढ़ रहा है आपको तो तुर्ट उनिया है तो भर में बहुत सारा कवार है जो एडिया गेर के प्रथा हुआ है इसको निकाम हम धर पनाते हैं इस्पेस के लिए और बंगे तयार हुआ तो इस्पेस कवर करना शूं कर देते हैं सोफार आके पटक दिया गाईनी टेबल ले आए फिर ड्रेसिंग पेबल ले आए फिर जगह नहीं बचती खाली भूबने के लिए क्या बूर्ख तब घर इसके लिए बनाए घर के स्पेस के लिए बनाए फिर घर में जगह नहीं बचती तो चुटिया मनाने होटल में चले जाते हैं क्योंकि वहां तोड़ा इस्पेशियस होता है यूर्खों के बूर गर बनाया वहां चुट्टी नहीं बिता सकते अब फाइव स्टार होटल चाहिए चुट्टी बिता जीते हैं तो घर में यह जो काश और कवन इस्पर्श हुआ है वही खाना खाए जिंदगी बर में रहे एक ही सूत्र में वह बोले हैं और हम यह करके देखें जिनके घर में फ्रिश्का खाम नहीं है वो बहुत सुखी निरोगी है तो यह कुछ सूत्र मैंने बताए यह सूत्र का आप आलंग करिए आज सही करें और चलते चलते दो तीन चोटे सूत्र और बता रहे हैं कि हमारा घर का सबसे महतुपून इस्थान है बागवट रुशी की कहने के अमसाद मेरे कहने के अमसाद में वो कहते हैं धर का सबसे महतुपून इस्थान है रसोई है किचिन क्योंकि वो यह कहते हैं कि अग आपके बारे तेरे सुंत्र का पालन करेंगे, रोज आपके खतन हो जाएगे। नहीं हुए तो रसोई की मदद लगेगी। तो रसोई में क्या है? तो वो कहते हैं रसोई में जो भी कुछ है वो सब आउशबी है, मेडिसिन. जैसे धनिया है, जैसे नमक है, दाल चीनी है, है, जीरा है, तुलसी है, अदरक है, ये सब मेडिसिन हैं. और वो ये कहते हैं कि इस मेडिसिन का ग्यान अगर हमें है, तो हम अपने जीवन को इनकी मजद से भी निरोगी बना सकते हैं. तो वो ग्यान बाद भट्ट से जाला है, चरक रिशी ने दिया है. और वो कहते हैं कि इस ज्ञान को लेने के लिए चरक के लेके हुए सुत्र पढ़ो तो चरक सुत्र हैं कुछ छोटे-छोटे दो-चार बता देता हूं जो आपके रोग जीवन में काम आते हैं कि अपने रसोल में 108 दवाएं हैं ये बाद चरक रिशी ने कहा हैं मैंने लुका फिर एक दिन मैंने मेरी रसोल में हिसाब लगाना शोटिया तो सच्च में 108 दवाएं हैं साधरन से साधरन रसोल में 108 दवाएं हैं और उसे गंभी रोग भी चीख हो जाए साधरन रोग तो चीख होते हैं गंभी रोग भी चीख है जैसे छरक के अमसार अपने वसोही में तो सबसे अच्छी दवा है उसका नाम है दाल-ची सबसे अच्छी है वह सब वह कहता है सब दवाएं अच्छी हैं कोई खराब नहीं है लेकिन अगर कंपरिजन करेंगे तो सबसे अच्छी दाल-चीimento और चरग विशी के अभिसार दालचीनी अकेले अलतानीस रोगों में काम आती है अकेले दालचीनी अलतानीस रोगों में काम आती है आप गुलेंगे जी क्या-क्या रोग में काम आती है पित के सारे के सारे रोग पित्थ का रोग समस्ते, पेरे में जड़र होना, जैस बनना, कच्ची दकालों आना, मूँसे पानी आना, खाने का पचना नहीं, गले में जलना, ये सब पित्थ के रोग, पित्थ के सभी लोगों में दाल चीनी अजबुत है, कैसे लेना, तो वो बोलते हैं कि पाउडर बना अजिए जैसे डाल चीनी का पाउर बनाया, और हमने लेना शुरू कर दिया पानी के साथ, तो वो बोलते हैं कि इसकी आदत पर जाए भी फिर शरी रोज मांगेदा डाल चीनी डाल चीनी, तो वो कहते हैं कि ये ओशब ही है, शर्हाफ नहीं, व्यसंद नहीं, तो इसकी मिलाना चाहें वो गुर मिलाना और जो गुर नहीं मिला सकते वो शहद मिला आप में जो कुछ जहन होंगे तो शहद उप्योग नहीं कर सकते इसी हमने गुर बोला और जो जहन नहीं है वो शहद उप्योग कर सकते तो उपको शहद बोला तो या तो शहद मिलाना नहीं तो एक चमच दालचीनी पाउडर तो एक चमच बुर्ड लिला लिजे और उसके साथ उसको लिजे समय क्या है तो वो बोलते हैं कि अगर आप पिट्क के रोगी है पिट्क की तक्रीफ है आपको है तो राज का समय अचा है और बात और कफ की प्रकर्टी है तो सुगे का समय अचा है देखेजिए आप किस प्रकर्टी के उसके हिसाब से तो ये एक दवा है दालचीनी बुर्ट के साथ इससे अर्टानीस रोगी को जाए है फाक्ती शेट क्या गढ़ी को जाएंगे पेट के सब रोगी को लेए खाली क पित लेएंगे सुगे बात और कफ वाज़े पित वाले खाली के कभी मिल लेंगे वो राट को जाएंगे आपके अगर घुत्मों का दर्द है जिसको संभी बात करते हैं इसके दो हिस्से रुमेटिल अर्थराइटिस औसकी अर्थराइटिस दो नटीक होते हैं नहीं के देटिका दाना तेनी सोभों में कामाता हैском और मितीका दाना दोहीं प्रकरती के लोगों के लियर हो जिहान ससुनें जिनको बात और कफ त्रकरती वही मैथि दाना लेसक्ते हैंacer को पित प्रकरती है ज Dublinãy से भी नहीं लेगान नहीं तो तकित बर जाएगी माने आपको पेट में जलन होती है जैस वंती ए खटी रखारे आती है तो तभी भी मैती दाना नहीं खाना नहीं जोर जा रहा है आपको अगर ये पित्छ छोड़कर बात और कफ है बरपूर मैती दाने खाने अब मैती दाने का वो नियम बताते हैं कि राज को दो चमच मैती दाना एक लास पानी में डाल दीजे सुबर उटकर पानी को भूद भूद बलके की दीजे पीजे से दाना चबा के खाने जाए मैंने तेरिस रोगों में इसका परिक्षण किया है सबसे अच्छे परिणाम है डाइडिटीज है अगर किसी को भी डाइडिटीज है आप इसको मैती दाना देना शुरू कर दो तीक चार मेंगे के बाद इंसलीन की ज़रूरत नहीं पड़ रहा दूसरे सबसे अच्छे रि इसमें भी बहुत अच्छे परिणान ready और मैंने माताओं वहनें पर इसके बहुत परिक्षम किये हैं कि हमारे गरभाशा की जितनी बीमारिया हैं उसमें सबसे अच्छे परिणाओं इसी के हैं पड़लाने जैसे हमारा menzis cycle है ADRIAC देनी Triple प्रकान जादा होता है या बिक समय की सबसे अच्छी दवा मैत्री का दा मैत्री दाने कैसे लेना रात को गरन पानी में डालना सुबह उठकर पानी पीना पीचे से दाना चबा के खांग मैंने एक और रोग में इसको अभी देखा को योग करके यूट्रस डिस्क्रेशन है गरभाशे अपने स्थान से हट गया ऐसा कई बार बता और उन माताओं को ज़रूर होगा जिनकर सिजेरियन ओपरेशन हो गया तो गरभाशे हट गया तो ज़्यादा तर डॉक्टर गोलते हैं कि इसको आप काटके निकालें मेरा ऐसा मानना है कि काटके निकालें की ज़रूरत नहीं है अगर वो बेकार होता तो बगवान ने दिया थी शरीर का को यहीं बेकार निकालें उसको ठीक करो विमारी है तो ठीक करो उसकी सबसे अच्छी दवा यही है मैं तीमादा है अब मुझे समझ में आया बच्तन से मैं देखता हूँ कि मेरे घर में और मेरे आसपास में जितनी भी माताओं को बच्चे होते थे तो मेरी दादी मां सबको मेहथी के लगडू देके आती थी अपने घ्र में बनागे पड़ोसियों को देके आती थी लो मेहथी के लगडू खाओको वो हमेरे समझने आया क्योंकि प्रसब होने के तुनदार गरबहाशय को अपने इस्तान पर वापस आने में जो समय लगता है मैंती दाना वही काम करते हैं इसलिए इस देश में गाओं-गाओं में यह जानकारी रोगों को थी बाद में वो कम हो गई जानकारी और इसके बाद हम दुखी हो गए ये जानी पारी फिर वापस लाईए अपनी प्रेवारी मैंथी दानी का उप्रोग बढ़ाई है बात और कफ वाले को इसको अमुर्थ के समान समझे इससे अच्छी उनको कोई दूसरी दवा दिन हो सकते बजन बहुत पढ़ गया है मैंथी दाना खाई ये बजन कम कर देगा मात्रा मुना बताया दो चमच से जादा नहीं कभी भी एक दिन में दो चमच से जादा नहीं सुखा मैंथी दाना दो चमच एक चमच भी ले सकते हैं शुरू में क्योंकि तीखा है करगा है तो शुरू में एक ही चम्मच ले लिए फिर आज़क पड़ जाए तो परा भीजिए दो से उपर मत परे जाए रक्त के जितने भी दूशन है उनकी सबसे अच्छी दवा है यह मैं की तरहा है जो कुछ नहीं है फिर मत लिए फिर मैं दूसे नहीं दवा बताओं जिनको ऐसे पिर्टी छोड़कर जो कुछ नहीं है उनकी बात होने जाए कफ और पित उसली बात और कफ अगर रख्ट के दूशन है रख्ट के कई विमानिया है जैसे रख्ट में कोरी गंदगी है तो वह आपको चर्म रोपके मुट में बिखरी देगे तो अच्छा लोग आ जाएंग और कई वहनों को समय शुरू होने पर भी महिसी शुरू नहीं होता अगर उनका उम्र आ गया लेकिन नहीं हो रहा है सबसे अच्छी दवा है रख्ट का लाग बहुत अच्छा आप उसको घर में जरूर रखिए और इसके माल करें तीसरी दवा के बारे में वो बोलते हैं ब पानमें लगा के खाते हो ना चूना। वो ही चूना यह अकेला चूना लगभं पचास बीमारी हों दामाता है। नहीं कि चूने का पानी दही में मिलाके खिलादे, लसी में मिलाके खिलादे, मठे में मिलाके खिलादे और सबसे अच्छा है गल्मी के लस्म मिलाके खिलादे मैंने ये चूने का परगाम देखा है जिसके सबी केसिस में, बहुत अच्छे तरह है और लीवर स्लोसिस जैसी गंभीर बीमारी में ये चुना अजबुत काम का कभी भी आप उत्योग करते हैं और ये गंभीर बीमारी जो अक्सर हमें होती है ये जो आपके गुटने दर्व करते हैं चूने का पानी की होगा जो माताओं की उमर 45 वर्ष हो गई है मैंनो क्रॉस पी रिए शुरू हो गया है सब को गोड़े चूने का पानी देखे अद्मुत काम बच्चे हैं छोटे हैं उचा ही नहीं बढ़ रही हैं आप बहुत परेशन हैं कि फूप खिलाते हैं फिलाते हैं और भी लंबाई नहीं बढ़ती चूने का पानी देने लोगों अद्मुत लंबा ही बढ़ाई कितने उमर पर 21 साब और ये चूने का पानी क्या क्या काम करेगा मैंने कम कभी भी 1 ग्राम इपना की सब्सक्राइं अगर किश्यों कि और पर यह को तो कराम त्रम करते हैं कि सब्सक्राइब तरहें यह तर उसको रोचूने की पहले कि अगर माताओं को और बहनों को टूमर हो गया, ब्रेस्ट टूमर जो बिनाइन है, मैलिक्मेंट नहीं है. सब ये ट्यूमर जो है न मेलें ने जाते हैं बिनाइन होते हैं 90% ट्यूमर बिनाइन होते हैं लाने वो कैंसल स्क्राइब लेकिन वो तूमर को बिजॉर्ण हो खरना तो इसकी सबसे ज्यादा ताकत इसी चूने में है बहुत काम आता है इसलिए मेरे सब को गिंदिया चूना खाईये तंबा कुं मत खाईये तंबा कु छोड़ को चूना फें को ऐसे चोड़े पच्चे हैं और बड़े लोग है इंको अकसर होग फटते रहते हैं डाल पड़ जाते हैं सर्दियों में तो जोत रफने सा जाती हैं उनको चूना फिलाए बहुत सारे घरों में ऐसे अब इसको वापस जोर ना है तो चुन है कि लगे। बहुत अच्छा है तो पचास से जादा बीमारियों में उप्योगे हैं। ऐसे अपने घर में नमक हैं नमक। बहुत अच्छी दवार। बानबट रिशी और चरग रिशी दोनों इस पर सहमत हैं। कि हाई गर प्रेशर हो और लोग प्रेशर दोनों में लिकुर New है। अलाग इलाग उनकी लोगमों जिलको लगप्रेशर उचा है। उनको चरग रिशी बोलते हैं समुद्रिस्टान करना अब आब दो लिएगे ढंद lira में समुद्र कां से आए। तुम्हें बचाता हूं, पानी जो नहाने के लिए है, उसमें नमक मिला दो, समुद्धिन के या रज़ ज़रे, नमक के पानी से नहाओ, सादू मतलबा, 15-20 दिन सतो तक अगर आप में नमक पानी से इस्काम किया, सोल के दिन ब्रेट प्रेशर चेक करना, मौर्बन मेने, और ये नमक नहीं है, ये नमक के नाम पर आपको जहर खिला आजाए है, आपको मालू मैं, आयोगी नमक में दो केमिकल है, जो बहुत ही खराब है, एक का नाम है पोटेश्यम आयोगेट और दूसरा है ऐलुमिनियम सिलीके, ये दोनों ही केमिकल शरीम में जालते मतल सक्ता स्विजलेंग में, देनमार्क में, नौर देने, अमेरिका में, सब जगे बंद है, IOLIED of salt नहीं किलाथे, भारत में चालो हो, हमने इसके खिलाफ केस किया, बंबई हाईपोर्ट में, और वो केस पर हाईपोर्ट में इसके दिया, और सरकार इसको पूरे देश में कंपल सरी नहीं कर पा हो अगर हम हार गए तो सरकार करेगी और हम जीत गए तो सरकार को पीछे अपना पढ़ेगा हमने जो केस किया है वो इन देशों के बाद है इन बताया कि 20 से जादा देश में जहां पर आयोगी युक्त नमक पर पाबंदी है वहां के वज्ञानिक जो कह रहे हैं वो हमें सुनना चेहे तो कोर्ट ने का ठीक है तो वहां की बहुत सारी रिपोर्स हमें कोर्ट में डाई है तो कोर्ट में इसके बें गया अभी कंबंचन हर गया आयोगी युक्त नमक आप ना खाएं तो भी चलेगा सादा भूमन भी खा सकते हैं विलेशी रिज्ञानिकों का कहना है कि आयोगी युक्त नमक से नहीं सकता बहुत जादा पढ़ती है बेंगमार देश में तो इतनी बुरी हालत हो गई है बीस साद होने आयोगी युक्त नमक खिलाया अपने देवों को आज वहाँ बच्चे पैदा नहीं होगे तो वहाँ बन कर दिया होने आयोगी युक्त नमक और वहाँ एक नहीं स्कीम आई है जादे बच्चे परदा पर तो इना मिलेगा पचास हदा यूरो डॉलर कैश प्राइस एक बच्चा है दूसरा कर दो तो एक लाक यूरो डॉलर उन देशों ने ये समस्या आ गई है भारत में सरकार का एक अभिकारी मुझे बोलता कि राजी भई हमने भी इसी समस्या का समाधान करने के दिलाए रहे है क्योंकि भारत में ज़रूरस से जादा जन सिंगा और ये कम नहीं हो रहे है तो हमाई रधी नियुक नमक खिलाएंगे पांच साथ साल में नपुन सकता बढ़ जाएगी तो बच्चे होईगे ही नहीं तो भारत मी समस्या हल हो जाएगी ये भारत सरकार का चिंतन अईसा सरकार सोचते है तो आप मत करिए इस काम मेरी मानिता में जन सिंग्या कम करने की कोई जरूरत अपने को नहीं है अपने को जन सिंग्या कम करने की जरूरत नहीं है संसादनों का बतवारा ठीक होना चाहिए इसकी जरूरत है भारत जनसंख्या आपनी बहुत जादा नहीं पर स्क्वार किलो लूटर के हिसाब से अगर आप कैल्कुलेशन करीगे तो सबसे जादा जनसंख्या है जापान की उनको चाहिए कम क्योंकि उनके पास एलिया तो है नहीं बहुत जादा लोग है उसके बाद है हॉलेंड नीदर लेंग, खिरे लेंबार, खिरे नौरवे इन देशों को जनसंख्या कर पीचे ये भारत में अभी संसादनों का बतवारा ठीक करो तो आप नमक खाओ, बिना अयोडीन वाला खाओ, डेले वाला नमक खाओ, क्रिस्टल वाला नमक खाओ, वही अच्छा और पानिये में मिलाके इसनाज करना हो तो वही क्रिस्टल वाला नमक खाओ और एक छोजी से आखरी बात कि आपके रस्वाई में कुछ समझियां भी हैं जो बहुत अच्छी दमाएं चरक बोलते हैं कि जो समझियों में छिलिका उपर का जितना अच्छा है वो मेडिसिन उतनी अच्छी जैसे लौकी दूदी बहुत अच्छी है बहुत ही अच्छी किसी को भी हिपरेटी तक्रीफ है लौकी का रस्थ देखे बहुत अच्छा है आप तो भी भी करके देखो रामबे बाबा ने तीन लाख लोगों को लौकी का रस्पिलाब इलाके घ्रपेगाद से बचा है लौकी हर गारू में मिलती है आसनी से होती है दूसरा जो सबसे अच्छा सब्जी है पालक और मैथी अद्भुत है एहनी निया की किसी को भी तक्रीफ है रक्त अल्पता मैथी और पालक भर्पूर खाई है गाजर भर्पूर खाई है रस दीजिए अनार का भर्पूर रस दीजिए तो सब्जियां भी है और मसाले भी है जो अउशबी है अब इस विशह में अगर आपको और ज़्यादा जानना हो आपको मजा आ रहा हो और सुनना है तो आपको ज़्यादा देख कर नहीं सुना सकता क्योंकि अब मुझे बु उन्हें ले सकते हैं मैंने जितना बताया उससे दस बुना ज़्यादा मुझे पुस्तकों में है आपके रसोई में जितनी भी वाउशबियां हैं उनसे 108 रोगों की चिकित्सा आप कर सकते हैं वैसी एक पुस्तक है गंबीर रोगों की चिकित्सा रसोई हर से दूसरी एक प बादबटे के सुत्रों को सरब भाषा में लिखा है उस कुस्तक का नाम है स्वावलंगी अहिमसात्मक चिकित्सा एक तीसमी कुस्तक है हमारे घर के नजदीक में जो कुछ कुछ जड़ी बूपियां है उनसे होने वाली चिकित्सा एक उसका नाम है पंच परवी चिकित्सा गाए और गाये के नजदीक में क्या किया दिखित्स और ज्यादा भी है आप ले सकते हैं और इसी विश्यों पर सीडी बनाई है 40 गेंटे के वो आप ले सकते हैं बार बार सुन सकते हैं दूसरों को सुना सकते हैं कुस्तफ और सीडी पर मेरा कॉपी राइट नहीं है सब को कॉपी करने कराईट क्योंकि मैं मानता हूँ ग्यान पर किसी का अविकार नहीं मैंने कहीं से ग्यान लिया आपको लिया अब आप इस ग्यान को पूश्रों को देदे मुझे पूश्यों मैंने सिद्धी की कौपी बना बना के आप देँगो कुष्टफों की कॉपी बना बना के देजो तो ये बात धरधर अगर पहुँच जाए तो हमारे खान पान और हमारे रीट मेरहार में ही स्वास्त और चिकित सा जोड जाए तो लापों करोनों रुपय का खर्च बन जाए और आप सुखी हो जाए अगर सब मिरोबी हो तो मिरोबी होने में ये कुछ रास्ते में बताए आपना बड़े ध्यान और शान्ति से सुने में आवारे हो आपके पास में अब हुआ था हूँ मैं बैठा हो परश्न हो जरूर बूचिए कोई शंका आए हो जरूर बूचिए समानाव करना है तो भी जबूद पुच्छों तर्यवाइब ये बहुत बहुत दन्यवाइब जाने कहां जा मेली प्रश्चों सत्रकाल बहेगा अगर कोई भी भाई या मैंने कोई भी प्रश्चन करना चाहे है तो पूर सकते हैं जो कैंसर देसे मिमालिया योगा अपरनाया आजरीदायों से थीप हो सकती है ब्राम नेगा जी ऐसा बोलते हैं और उन्होंने करी मरीदों पर उसके परिक्श्ण किये हैं वेवज और कैंसर पर उसके कुछ रिजर्ड़ वो बोलते हैं क्या आए है मैंने अभी वो देखे नहीं अगर मैं देखू तो उसके दावे में कह सकता लेकिन मेरी जान का रिम है कुछ वैद्ध ऐसे हैं इस देश ने जो कैंसर्ट की अगे एक चिकित्सा करते हैं और उनकी चिकित्सा में मैंने लोगों को लाब लेके हुए देखा है ऐसे हो सकता है और भी पूरे देश में बहुत साहे जाते हैं अब यहां कि अब अब इस देश में एक ऐसा बन गया है कि गांदी जी को गांदी दो तो प्रचार नहुता है तो दीगी चैनल वाले और उनकर बोलने वाले गांदी जी के बारे में कुछ भी उज़िद्वन बग देते हैं और प्रचार का जरिया वह बन जाते हैं उसमें बिल्कुल की सच्चार नहीं है इसलिए कि मैं गांदी जी के आश्रम में यहां हूँ अभी में रहता हूँ गांदी जी से संब्धिन जितने भी दस्ताविल हैं वो सब आश्रम में हैं मैंने बार बार उनको पड़ा है देखा है और दीगी चैनल उपर जो कहा देना उसमें कोई ग्रच मार्कुल की सच्चार नहीं हैं इसलिए गांदी जी के बारे में कई बार कुछ बाते आएं तो आप आसानी से उनको शुकार मत करें अभी हाल में बहुत खराब बार गांदी जी के बारे में आई कि पचास साली की उमर में उनको किसी से प्यार हो गांदी जी अपनी लिखी हुई किताब अगर आप पढ़ कर लिया और उसके बाद हम दोनों भाई वहन की तरह से रहे पैंटीस पे साल में कांदी जी की व्रक्ति हुई रखबग उसके पचास साल के आस्पा पैंटीस पे साल से जो आदमी ब्रह्मुचर धारन कर लिए तो पचास साल की उबर में जाके ऐसा फिसन जाए यह तो कहीं द अदूद की तो कि यह दो दूद की चाहिक देख्शी होती है यह बात सही अगर आपको चाहे ही पीई है जहूद पीजें दूद मजादें बिना दूद की चाहिक नहीं है वह वाली है जो पत्ते वाली होती है वह होगत है लीव, और एक होगत है की डस। ये जो की डस का स्निन ब्हूत है, यह जाला कम करें का है वह वह बनात है। और बुड़ापा भी कम होगा और बुड़ापा भी जंदी में आएगा और जीवन के सारे इन उद्वान अक्षे काम करें। लेकिन चाय पत्ते वाली हो बिना दूद की हो वही अच्छी है। लेकिन उसमें शक्कर में होनी चाहिए ये बात ध्यान दीजिए। चाय में शक्क मिलते ही तक्लीप होती है। चाय में शक्कर नहीं होनी चाहिए। शेहत ले सकते हैं गुर ले सकते हैं। शक्कर बिल्कुल नहीं। शक्कर माने शुगर। शुगर के जो कैमिकल है और चाय के कैमिकल है दूसरे को दुश्मन है। इसलिए चाय पीना है तो बिना शुगर की गुड़ मिलाकर नहीं तो शहद मिलाकर और दूद डाले बिना वो पीजे वो आपको मेडिसित के रूप में ही उप्योगी है ज़्यादा मात्रा में पाली केने से कोई लुकसान दो नहीं है हाँ अगर आपको पित्त की तकलीफ नहीं है ये वाँ ध्याद से सुम लिएज़े पित्त की तकलीफ नहीं है तो कोई नुकसान दो अगर पित्त प्रकरति आपकी है तो ज़्युरस से ज़्यादा पाली आपको तकलीफ कर देगा हाइड्रोसिन हो सकता है खर्णिया हो सकता है एफिंडेसाइजिस की भी तक्लीफ आ सकते हैं इसलिए घ्यान दखें पित्वाले लिमिट में पानी दिये कम भी ना पिये ज्यादा दिये बहात और काफ़ वालों को कोई तक्लीफ में काफ़ वाल में जितना पानी पियां उतना अच्छा जिनको मोटापा जादा है वो पानी जादा ही तो उनके लिए बहुत उच्छा जूस मड़ा गुट्टा क्रम उनटने पर कौन-कौन से भिष्ट वाला होता है इस पर मेरा पूरा एक तीम घंटे का व्यक्षाम लेता है दिरोधी और विपरीद चीज़ें खाने का और विर्द वस्तुएं आप खाईएंगे तो सबसे ज़्यादा चर्व रोग आईगे चर्व रोग अगर जैसे दूद आप फूर पीने लगे जूर शाम को पीने लगे तो आपको जरूर चर्व रोग आईगे वाइट स्वाट सो सकते हैं लिपोडर्वा हो सकते है इची उसा सकती है सौराइसिस असकती है सौराइसिस अख्सर आते है उन्हीं पेशerd को जो विपरीट खानओ आते हैं और विपरी में तो जब जिसका समय है उसी समय आप तो शाला कि बच्चों को गाजर और शेल खिले गाजर है ना गाजर है उसको कर्दू कसमे घिसे तो उसके लक्षे से बने और से उसको कर्दू कसमे घिसे उसके भी लक्षे बने दोनों को बराबर मात्रा में मिलाकर तो एक भरभर के खिलाईए बच्चों को सुझा जितने दिन से खिलता है जितने दिन गाजर मिलती है निय व 향वेज बजल ऐसे दिए, तिनपे 5 साल करना पादिन और जाती लेकिन उतर सी आपने कहा हैं इस युण पानी पिर मंटी का हैं, तुने का पानी युची कैसे लिए तीनों में एके घंटे का मिका अज़तर है, सबसे पहले पादी लेगे, एक घंटे बाद मैधि का पानी लेगे, एक घंटे बाद चुली पाद आपड़ों बीच में कोई भी समय जहां बीच में आप आदा गंटे के समय में नाश्टा कर लिए जैसे सुबह का पानी पिया उसके आदा गंटे चारीज मिनट बाद नाश्टा कर सकते हैं उसके आदा गंटे के बाद आप मेधी का पानी ले सकते हैं या पानी लेके मेधी का पानी लेके किसे इंचुना इक कितना वां कि सिर्में गैंटर अगर ठीप करना है तो बहुत अच्छी दवाए नीमू का लस्ख और गुर्ड दोमों मिलाईए नैं तो नीमू के रस में शहर्द मिलाईए और इसको बाल में लगाईए और एक हेंटे लगा नहीं दीजे, फिर उसके बाद बाल को भोली उसे, शेंपू मत लगा लिए वस्ते, तो डेंडर्फ दो रहा थी उपार में निकल जाए। गुट्का का चलंग से कई लोग होने की सम्हाओना इसे कैसे रुप जाए। गुट्का का चलंग जाए। जिनको गुट्का काने की आदत हैं उनके लिए आपके लिए छोटे-छोटे-चोटे अद्रफ के टुकड़े काटिये। दूप में सुखा लेजे और उनको दीजे। जब भी गुट्का खाने का दिल करे वो गुट्के का एक मूह में यह जो अध्रक का कुपड़ा रखे हैं और उसको चूसते रहे। दिन बर पर खतम नहीं होगा, रात पर भी खतम नहीं होगा, दो-ती दिन नगातार करें जिए चौते दिन से यादी नहीं आई दिटकाता है। पल्स पोलियों अगया कि बारे में आती जब चाहिए। इसकी बहुत जरूरत नहीं है, हमने बहुत ओवर्डोज के रगिया हमारे बच्चों को, पहले आया था कि एक कुड़ात देंगे, अब पता चलगा है दग्दस कुड़ात हो देंगे। और कई बच्चे बिचारी बढ़ रहे हैं इस पल्स पोलियों की कुड़ात है। इसलिए मेरी विंत्य है कि ज्यादा इसको ओवर्डोज मत वर्में देंगे। और वैसे बगवान ने प्रकरती में हरिक को डिफेंसिव सिस्टम दिया है शरीर और वो डिफेंसिव सिस्टम पर बरोसा करें। मैंने कभी फल्स पोलियों की कुरात ने खाई मेरी भाई ने लिए लिए मेरी बेहन में। हम तिनों स्वस्तें किसी को पोलियों देंगा। एसे हदारों रोंե традиructure है लेकिए धूनien के दूसरे देशों में ये सब वैक्सिनेशन बन दो चुका है। भारत में चालू हैं अमेरिका में बंने हैं यूरोप के देशों में बने हैं। भारत में चालू है क्योंकि उन्टों भारत के बच्चों से कोई ऐसा लगाव नहीं जो अपने रख्चों से तो ये मास वैक्सिनेशन तो बहुत ही खराब है इसमें आप मठ जाएं जरूर लगते हैं एपिदाइटिस भीकां की जरूरत नहीं है किसी को लेक्सिन को शरीर का प्रतिरक्षा सस्तंत जो है उसको ठीक रखे वो अगर ठीक है तो दुनिया पे सब ठीक रहे वाए उसको कम्यों मत पढ़ रहे हैं अगर आप दूट पीना चाहते हैं तो इसकी मातरा पह होती है काम क्या करते हैं माझे कि आप मेहनद का काम करते हैं थाथ पे रहलाते जुलाते या बहुत महनद करते हैं तो ए दिन में ऐसेशारे चीन सब मिली विटर तक यह पढ़ दिसकते हैं और अगर कुछ भी नहीं करतें, साधारान, सुबह, शान, आराम की जिंदिदी है, तो कभी भी 200, सवा 200 mm से ज़ादा दूप मत कीज़ा है। चोटे बच्चों को उमर कितनी है? माहिए ये साल के अंदर की उमर है। साल के अंदर की उमर है, तो जादा से ज़ादा उनको 100-700 mm, और एक साल से तीन साल के बीच की उमर है, तो 200 mm, बच्चों. आट-टस साल के बच्चों को ढई सो से तीन सो की बीच में चलेगा। लेकिन एक उमर बढ़ने के बाद से ज़वरत इतनी नहीं है, 15-16 साल के बाद इतनी ज़वरत नहीं है, तो उसकी मात्रा चाहें तो कम कर सकते। बच्चे लोग मिर्च नहीं खाते हो, तो क्याती है। मिर्च नहीं खाते हो, उसमें अच्छी अे बात है। लेनी पड़ी हैं और बहुत अच्छी किताब ही, आपको मिले तो हम भी पढ़ी है। क्योंकि उसमें उन्होंने इतनी लॉजिकल बाते कहीं हैं, जिनको पढ़कर ऐसा समझ में आता है, कि ये उसको भी बिमारी नहीं है, वो खाम-खाम का एक हववा कड़ा किया गया है, पंडों उस देच कुते हैं, और ये उसका पढ़ने के बाद में तीन प्रोफिसर से मिल च पिते और सों में आपने तो हाई कोर्ट में इंचार विजा विदेशी कंपनियों को इसके खेज किया था, उसमें से कुछ कंपनियों के खिलाफ कोर्ट में आदेश दिया और उनको भारस से जाना पड़ा, जो शेयर बजार में पैसा अकमाती थी और बिना टेक्स के उसको जानकरी को छूट गई आपको बताने के लिए वो चरट सहिता की नहीं है, शुशुप की भी नहीं है, बागबट की भी नहीं है, वो जीवन बिवार में से समझने है रही बात है, वो यह है कि आप भरत जो खाना बनाते हैं, उसके ये तेल इस्तेमाल करते हैं, तो ये तो पता चला कि वो इतने खराब हैं उसमें इतने केमिकल हैं जिनकी आपको कल्प नहीं जी और ये बिपाबन तेल ज्यादा बड़ा कारण हैं फिर्देधाद के लिए और जो खराब कोलेस्वाल ना बियागी ये बहुत पढ़ गया उन्हों ने एक ही परिवंतन किया उपने जिद्विगी विपाबन तेल खाना इन्हों ने बड़ गिया शुद्ध तेल खाना शुरू किया अब उसके बाद इनोंने लिटिल प्रोफाइल चेक कर आया, तो इनका जो ख़राब पॉलेस्ट्राल था वो कम हो गया, और जो अच्छा पॉलेस्ट्राल था वो बढ़ गया, ये जो इनके लिए परणाम आया, वो भारत में सैकरों लोग भी यही बात करते, वोगी कहते कि ज लोगों ने तैकिया एक तेल हविड शुरू करनी जा रही कि आपको ये सोनी जी और रपन साथ के सजोग से शुद्धी तेल भी मिल जाएगा, दमतरी में आप शुद्धी तेल कोई कभी नहीं आने लागी हो है, आप हमेशा ये याद रखिए, तेल कोई भी भी खाईए, लिपा बन बेटों नहीं शुद्धी तेल खाईए, और जादा अच्छा तेल जो खाने को है, मुफली का है, तिल का है, और हमारे घरों में कई बार इस्तेमाल होता है सरसों का, ये तीन को छोड़कर चौथा कोई तेल बताईए, सोयामीन का तेल को गल्ती से निमत है, सूर जाद शुद्ध का नॉर्मल जो बोड़े तंपरेचर है, तो सैंटीस गिर सेंटीग्रेट है, सोयावीन तेल और ये जो सूरज मुखी का तेल है, इसको डाइजेस्ट होने के लिए 40 दिगरी, 42 दिगरी लगता है, उतना तंपरेचर शहीर में कभी भी बिगरी होता, बीमा हमें को छोड़े, तो इसलिए सोयावीन अच्छा तेल घनी, आपके लिए सोयावीन अच्छा तेल है शुवर खेल केलिए, शूर होते न, इनको घरकूर सुद्ध तेल खलाना चाहिए, और सूरज मुखी का तेल न, भीष को बडरूर खिलाना चाहिए, तो इसके काम का है, मनुष्य के काम के लिए जो नो तेही हुए तर सोयावीन का तो दिन आजिए प्यों बोलते हैं पनीर उसका अच्छा बढ़ता है यह जो सोयावीन का प्रोटीन है ना यह मनुष्य शरीम में कभी भी डाइजेस्ट के होता क्योंकि बहुत प्रोटीन जो सबसे आसाने से हमें डाइजेस होता है वो डाल का है आपने कभी देखा बर्मान की पूजा में सोयावीन रखते हैं क्यों नहीं अगर इतना अच्छा है सोयावीन बर्मान की पूजा में उड़क की डाल रखते हैं म hm ki dal बढते हैं, मसूर ki dal बढते है, अरयक की dal बढते हैं, cestic की dal बढते हैं, sturägली नाल कभी भी नी रखते हैं, क्योंकि वो अच्छी नहीं है. शास्तर के हिसाब सबी नहीं है, इंपयान के हिसाब सबी है. Soyavim दाल खाएने वादी लोग, कुछ लिए है दुनिया में जो ठंडे अलाखे में रहते हैं वो खा सकते हैं एजिए हमारे लिए लोगी नहीं है पनी शॉवारिक का मद खाए धूट का लिए ना स्वाषिन का पनी अधाया थॉट का है हुँआ कर दूपनी पनी बाद है हाँ, बहुत अच्छा प्रश्ण है, यह पहली आपना अच्छा था। खाना थार्णिय के 20 मिनट पहले आप बढ़ते पानी की सकते हैं 20 मिनट करों कितना भी चाहएं इतना पानी की सकते हैं गेहू के साथ चले को मिला के खाई हैं सुआबीन की बिल्कुल जरुदत चन्ना और ब्यावू बेस्ट कॉम्बिनेशन किसी जंप पतखे लिए उस सुआबीन को पचाने के लिए जो शरीर में लगता है ना इंजाएंग को है नहीं हमाने शिए वो सिर्फ सुआब के शरीर मनुष्य में हैं ही नहीं तो खाने से लो प्रदी बोड़ा चना खाता है और दुन्या की सबसे बड़ी ताकत भोड़े बिन पाली जाती है और हर ताकत को घुड़े से ना पाजाता है हॉर्स आवर्स और आप चना खाइए ना तो निर्शी चना खाता है पूंगे चपन वर्स, हाइट पांच कुछ पांचीन, वजन वाओं किलो, वजन बढ़ने के तुट्या हो, उपायर करें। आप अगर वजन बढ़ना चाते हैं, इस उम्र में भी, तो उसका सबसे सरव उपाय है, दरी और केका खाये साथ में, चना और गुर्ध खाये साथ में, और मुफली के दाने और गुर्ध खाये, ये तीन चीजें आपको दाइबना शामिल करिये, आपका वजन चार से पांच म जिए, आप में दाजी जिए, चोण को कवालों के ये सुवत आता, और मुफलों की ये निरात रहता, जिए, आपके एक प्रशन पूछा था इसी तरह का मुझे यान आगया, अगर मानने जब दिप्शटी की तक्लीफ है, और वाद की तक्लीफ है, तो आप क्या कराएब, को आप फिर यह मतंः है दाल चीरी भी मतंः लीजрий यही मतंः चुने के पामिका लुच क transfron शुन हैया कि अगयर है यह तीन गश्री है अंड़ाय यहाप। मात्रा कितनी एक चमज एक चमज तृफला चूं और एक चमज शयर शयर सेर्ड के लेसके तो एक चमज बुँट। सबह भी सकते तो बहुत अच्छा परिणाम sms, लेकिन हैं अच्छा परियाम लेला हैं तो सुबह भीजी, कम तो रात का, जी, आमला, हरडे और वहड़ा, मात्रा तीनो सम, सम मात्रा रखे, एक एक अनुपाद, आदा किलो आमले का चुन, आदा किलो हरडे का, आदा किलो वहडे का, तीनो मात्रा बराओ, अच्छा जी गूर आ रहे होंगी, तो पूरी केमिकल का भी मिलता है, आपको चाहिए, तो हम दिलवा देंगे, आपको बिना केमिकल का गूर चाहिए, तो यही मिल जाएगा धंतरी है, बिना केमिकल का गूर जो है न, थोड़ा काला-काला सा होता है, और जो जादा केमिकल वा नहीं अच्छा देखने वाली हर चीत अच्छी नहीं होती है आपको मालूम है कई बार कुछ बहने बहुत बोरी दिखती है लेकिन जब उनकी नबस देखते हैं तो पता चला के एनीलिया की शिकार है हाँ रत तल पता है तो रत की कमी आने से जो पीलापन है वो हमां गोरापन दिखाई गया तो उसमें धोखा हो जाए तो गुर्ण बहुत पीला है तो अच्छा नहीं है जी धन्यवाण अभी आगे भी कोई प्रश्णों तो आप पत्र लिखे कभी भी फूच सकते हैं इनका एक प्रश्ण है और यदर बहुत इमर्जन से है तो बोजर के तुरण बार को बनता हुआ खोड़ा सब पार साथ रोल नगां के हसाब से मख पीजे इमर्जन से रोल नगां के हसाब से अधिड़्टे के बार अब कर रख गरम ही सबसप्षा आशा है आपके प्रिश्णों दोक्तर मिलगे आओगे और आपको सब्सक्राइब कोगे अंत में लक्ष्मा निंज्याओ को पुलागा अमत्रित कर रहा हूं तो आपके प्रिश्ण देंगे धन्यवाई धन्यवाई अजन्य राक्षा खाजी बचाओ अंभॉला में धन्यवाई अभ्याई धन्यवाई धन्यवाई दिक्षे जी जेओ के धन्य राक्ष्मा और अपने एक बार और धन्यवाई अट्यावद्याई करके इसके प्रफियंचा को उसका लाब दिया हम आभादी है हां उपस्तित समस्त रबुद जनों के विशेशूप से नगर में सत्री जो महिला संगठन है उनके इनोंने बहुत अच्छी उपस्तिती प्रदान कर इसका इक्रम को सार्थक किया और सभी ग्रामान इनाविकों कि इनोंने यहां पर उपस्तिती जदान करे साहर जिन को साथ रब दिया हम आभादी है अगरने से मुद्दार की साहूर जो हमसे शेक्षा वर्मा जो प्रजय शिकाई के अध्यक्ष है कि आपने भी अपना बहुत बुद्दी समय दे करके और हमारे कारेक्रम की सफल्का में हम अभादी हैं समस्क पस्तारवित्रों के इनोंने सुचना और प्रकाशन के मार्ड़न से जन जन तक्या आज के साजक्रम की फुतना भी और जे शफल आयोगे ऐसे प्रत्यक्ष वेक्ष और अप्रत्यक्ष स्थायोग से संपन्व हुआ है ऐसे सभीक और हम आर्दिक आप प्रबंदन के हम आभादी हैं और यवस्ताओं में सहयोग जरकाओं के हम आभादी हैं पुर्ण तोंगों धन्यवाद से चाहिकरम अपनी समाथ 12 जैसी के सुचनाय दी गई है कि राजी दिजी सा एक और व्याठ्यां राम कथा पर आधारिक ग्राम अर्जुनी में इसके ब बस खाले हैं ते बाद